अस्सलाम वालेकुम, it's me doctor Malik Asad Shahzad और वैलर के फ्री CRASH COURSE PROGRAM में मैं आपका chemistry का इंस्ट्रक्टर। आज की क्लास में हम स्टार्ट करने जा रहे हैं चैप्टर नंबर सेवन, जो कि केमिस्ट्री ऑफ एलिफेटिक या फिर हाइड्रोकार्बन से रिलेटेड हमारे पास chemistry मौजूद है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम केमिकल इस चैप्टर का एनालाइज एक देंगे कि इसके अंदर हम क्या पढ़ने जा रहे हैं। हम इसमें open chain and close chain hydrocarbons के बारे में पढ़ेंगे और then chemistry of methane, ethane, ethene, ethyne, ये तमाम के तमाम जो हैं एलिफेटिक्स के बारे में हम इसके अंदर पढ़ने जा रहे हैं। एलिफेटिक्स के बाद हम इस चैप्टर के अंदर जो एक वाहिद साइक्लिक और एरोमेटिक कंपाउंड है जिसका नाम बेंजीन है, यहाँ पे इसको बेंजीन को फिर कवर करने चाहेंगे। बेंजीन यहाँ पे कैसे है, aromatic and cyclic. Then further more molecular orbital treatment of benzene के हवाले से बात करेंगे। इस चैप्टर के अंदर ज़रूरी चीज़ें क्या क्या शामिल हैं जो कि हमें फोकस करनी है, कि काफ़ी इंपॉर्टेंट चैप्टर है आफ्टर चैप्टर नंबर नाइन। सबसे पहले हम करेंगे इसके अंदर बेटा प्रिपरेशन। प्रिपरेशन के बाद हम पढ़ेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज़। केमिकल प्रॉपर्टीज़ के बाद हम पढ़ेंगे इनमें आ, इनके स्ट्रक्चर के हवाले से। स्ट्रक्चर के बाद हम पढ़ेंगे इनमें आईयूपैक के हवाले से। बाकी इसमें यूजेस एंड फिजिकल प्रॉपर्टीज़, ये वो पार्ट है जो आपका ख़ुद से सेल्फ स्टडी वाला सेक्शन है, जिसके अंदर फिजिकल प्रॉपर्टीज़ क्या होती हैं, like a melting point, boiling point, methane क्यों इस्तेमाल हो रही है, नेचुरल गैस है घर के आ, घरों में इस्तेमाल होती है, फ्यूल के तौर पर इस्तेमाल होती है। तमाम बातें पढ़ाने वाली नहीं है, आपने जस्ट नॉलेज से खुद क्या कर लेना है, स्टडी कर लेना है। आ, तो स्टार्ट करेंगे सबसे पहले हम यहाँ पे open chain and close chain के हवाले से कि ओपन चेन किसे कहा जाता है और क्लोज चेन किसे हम कह रहे होते हैं। तो यहाँ पर जो हाइड्रोकार्बन होते हैं वो open chain and close chain के अंदर हम इसको डिफाइन कर रहे होते हैं। तो एलिफेटिक जो ओपन चेन है इसका दूसरा नाम क्या होता है, इसका दूसरा नाम एलिफेटिक हाइड्रोकार्बन्स होता है। अगर कहा जाए ओपन चेन, ओपन चेन का मतलब होता है एलिफेटिक्स, ठीक है। और देन कार्बन एटम अटैच होता है अच्छा दूसरे कार्बन के साथ, तो ये चेन लाइक फॉर्मेशन कर रहा होता है। और मे बी अब जो चेन लाइक फॉर्मेशन है इसमें दो क्लासिफिकेशन आती हैं। पहले तो ये हमारे पास इसमें मे बी पॉसिबल ये सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बना रहे हों या फिर ये अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन बना रहे हों। आपने चैप्टर नंबर 6 के अंदर क्लासिफिकेशन ऑफ ऑर्गेनिक कंपाउंड के अंदर सीखा था कि किस तरह से आप जो है बेसिकली, अ, इनको क्लासीफाई कर रहे होते हैं। बट वहाँ पर आकर आपने जस्ट ये पढ़ा था कि एलिफेटिक्स होते हैं और एरोमेटिक या साइक्लिक होते हैं, बट आपने सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड का फेनोमेना वहाँ पर नहीं सीखा। तो इस चैप्टर के अंदर एलिफेटिक और, अ, एलिफेटिक के अंदर सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड का फेनोमेना है। तो देखिए इसमें आसान आसान लफ्ज़ों में हम सीखते हैं कि फर्स्ट ऑफ ऑल ये कहा जा रहा है the compound in which all the valencies of carbon atom are fully satisfied by a single bond. तो कार्बन कार्बन मौजूद बॉन्ड्स को काउंट करना है, मतलब ये नहीं कि कार्बन के साथ अगर ऑक्सीजन डबल बॉन्ड पे लगता है तो हम कहते हैं वो अनसैचुरेटेड हो गया, या कार्बन के साथ हाइड्रोजन लगा है तो हम कहेंगे, तो बाकी चीज़ों को नहीं देखेंगे, सिंपल हम यहाँ पे फोकस क्या करते हैं, कार्बन और कार्बन के हवाले से बात कर रहे होते हैं। The compound in which all the valencies of carbon atom are fully satisfied by single bond are called saturated hydrocarbon. Example हमारे पास इस तरह से मौजूद हैं। अगर मैं इसको आपको इस तरह से दिखाऊं कि देखिए भाई, अगर इथेन को देखें तो कार्बन, कार्बन के साथ सिंगल बॉन्ड आता है, फिर एक कार्बन बनता है, इसके तीन जगहों पर हाइड्रोजन की गुंजाइश मौजूद है, तो ये चार वैलेंसीज कंप्लीट कर चुका। यहाँ पर अगेन तीन जगहों पर हाइड्रोजन गुंजाइश है, तो ये चार वैलेंसीज कंप्लीट कर चुका। तो ये इस तरह से कार्बन कार्बन पे आपने क्या देखा, कार्बन कार्बन जो यहाँ पर सिंगल बॉन्ड नजर आ रहा है, सिंगल बॉन्ड के प्रेजेंस की बिना पर ये क्या कहलाता है, ये कहलाता है सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन। नाउ अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के बारे में अगर हम डेफिनेशन को चेक करते हैं तो the compound in which all the valencies of carbon atom are not fully satisfied with unsaturated, uh, are called unsaturated hydrocarbons. They have a two types, alkene and a alkyne. Alkene कैसे कहेंगे, alkyne कैसे कहेंगे? Uh, like this. अगर मैं आपको समझाता हूँ अल्कीन कैसे कहते हैं। अल्कीन, अल्क मतलब होता है कार्बन, ईन का मतलब होता है डबल बॉन्ड, मतलब कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड मौजूद होना चाहिए। तो यहाँ पर हम एग्जाम्पल करते हैं सबसे पहले इथीन की। इथीन क्या होता है, कार्बन के साथ कार्बन डबल बॉन्ड बनाएगा। अब क्योंकि इसकी दो वैलेंसी कंप्लीट है, दो वैलेंसी खाली है, तो यहाँ पर आप इस तरह से लगा सकते हैं, तो ये क्या कहलाएगा, इथीन कहलाएगा। इसी तरह से होता है अल्काइन। तो अल्काइन के अंदर देखा जाए तो अल्काइन पे क्या मौजूद है, अल्काइन इस तरह से लिखा जाएगा, इसको हम इथाइन के एग्जाम्पल में समझते हैं। इथाइन, तो इथाइन क्या होता है, कार्बन कार्बन, अच्छा इथाइन अल्काइन का मतलब क्या है, अल्क मतलब अगेन कार्बन, और वाइन मतलब क्या हो गया, ट्रिपल बॉन्ड। तो इसमें इथ का मतलब हो गया दो कार्बन, दो कार्बन के दरमियान पे ट्रिपल बॉन्ड, और इस तरह से इसमें एक एक मजीद हाइड्रोजन लगने की गुंजाइश मौजूद है, तो ये क्या बन जाता है, इस तरह से इथाइन में कन्वर्ट हो जाता है। तो ये बेसिक डिफरेंस था हमारा सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के हवाले से। नेक्स्ट हम आगे इसके अंदर मजीद एग्जांपल्स के हवाले से बात करते हैं। तो हाइड्रोकार्बन जो है क्लोज चेन के तौर पर अगर पाया जाए, अगर हाइड्रोकार्बन क्लोज चेन के तौर पर पाया जाए तो उसको हम क्या कहेंगे, hydrocarbon which contain close chain are called cyclic hydrocarbon. अब साइक्लिक हाइड्रोकार्बन में एग्जांपल है साइक्लोअल्केन की और साइक्लोअल्कीन्स की। अब जो ये इस फॉर्म पे लिखा है इसका मतलब बेटा ये होता है कि यहाँ पर छः डायरेक्शन पर कार्बन के साथ हाइड्रोजन है, 1 2 3 4 5 6। इस पे एच दो है, इस पे भी एच दो है, इस पर भी एच दो है, इस पर भी एच दो है। तो हर कार्बन पर मौजूद एच दो है। तो इसके बिना पर ये क्या बन गया, इसके बिना पर ये क्या बन गया, ये बन गया साइक्लोहेक्सेन। साइक्लोहेक्सेन कहलाया। अब साइक्लोहेक्सेन के बाद अब हमारे पास यहाँ पे एरोमेटिक कंपाउंड्स में हमारे पास फिर बेंजीन और उसके होमोलोगस आ जाते हैं। सब इंपॉर्टेंट टर्म्स यहाँ पे देखने जा रहे हैं, जैसे कि अगर हमने यहाँ पे एग्जांपल पढ़ी सैचुरेटेड की, तो सैचुरेटेड में आता है अल्केन, ठीक है। हमने सैचुरेटेड सैचुरेटेड में अल्केन्स आता है। इसके बाद हम पढ़ेंगे अल्कीन्स और अल्काइन। अल्कीन और अल्काइन किस में आ जाते हैं, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन्स में आ रहे होते हैं। हम इनके अंदर बेसिक पहले काम की बातों को हाईलाइट करते हुए आगे बढ़ेंगे, जो आपके एमसीक्यूज़ के अंदर और शॉर्ट क्वेश्चंस के अंदर हेल्पफुल होंगे। अल्केन्स का मतलब ओपन चेन, देखिए ये सारे के सारे ओपन चेन स्ट्रक्चर्स मौजूद हैं। इसमें बॉन्ड सिंगल होगा, ये कार्बन कार्बन बॉन्ड है, सिंगल बॉन्ड है, ये कार्बन कार्बन सिंगल बॉन्ड सारे मौजूद हैं। कार्बन टेट्राहेड्रल अरेंज है। टेट्राहेड्रली अरेंज होने का मतलब ये होता है कि ये जो कार्बन है, अगर आप इसकी शेप को ड्रॉ करें तो शेप इसकी क्या बन रही है, इस तरह से फोर कॉर्नर। यहाँ पर इसको अरेंज करें फोर कॉर्नर, यहाँ पर इसको अरेंज करें फोर कॉर्नर, तो यहाँ पर तमाम में क्या बनती जाए शेप इसकी फोर कॉर्नर बनती चली जा रही होती है। अल्कीन्स के अगर हवाले से हम बात करते हैं, अल्कीन्स क्या होते हैं, तो अल्कीन्स अनसैचुरेटेड है। अनसैचुरेटेड का मतलब क्या होता है, इसमें कनेक्टेड बाय डबल बॉन्ड और ट्रिपल बॉन्ड। यहाँ पे अल्कीन में क्या आता है, डबल बॉन्ड, जैसे यहाँ पे अल्कीन में डबल बॉन्ड है। अब यहाँ पे नोट करने वाली बात क्या है कि हमने पढ़ा कि कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड आ जाए, इसको हम क्या कहते हैं, अल्कीन कहते हैं। बट यहाँ पर देखा जाए तो चलें इसमें कार्बन क्योंकि दो है और बॉन्ड बनने गुंजाइश एक है तो एक डबल बॉन्ड आ गया। अब बट यहाँ पर देखें तो यहाँ पे कार्बन की तादाद तीन है, तीन कार्बन तो है, बट यहाँ पे डबल बॉन्ड आपको कितना दिख रहा है, एक दिख रहा है। तो अल्कीन्स के लिए लाजमी ये नहीं है कि उसमें हर कार्बन के साथ ही डबल बॉन्ड लगाओ। अल्काइंस के लिए लाजमी ये नहीं है कि हर कार्बन के साथ ही डबल ट्रिपल बॉन्ड लगाओ, उसमें एटलीस्ट एक कार्बन और दूसरे कार्बन मतलब दो कार्बन के दरमियान एक पोजीशन पर डबल या एक पोजीशन पर ट्रिपल बॉन्ड बनना लाजमी होता है। तो इस तरह से इसका नाम क्या बन गया, इसका नाम हो गया एथीन और इसका नाम क्या हो गया, प्रोपीन का हो गया। नेक्स्ट हम आगे मूव करने से पहले यहाँ पर इसके सवाल देखते हैं। देखिए डिफ्रेंशिएट बिटवीन, यहाँ पर आया है saturated, unsaturated, saturated hydrocarbon, unsaturated hydrocarbon, aliphatic and aromatic. Aliphatics के बारे में ये बताया जा रहा है, एरोमेटिक्स के बारे में ये लाइन मौजूद है। और डिफाइन द फॉलोइंग एग्जांपल, यहाँ पे सैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन, अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन के बारे में पूछा गया है।
और अब हम देखने जा रहे हैं नेक्स्ट अल्कीन के हवाले से। अल्कीन क्या है? Alkene are unsaturated open chain hydrocarbon in which two carbon atom are connected by triple bond. अब यहाँ पर क्या है, कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड। अब कार्बन कार्बन ट्रिपल बॉन्ड कैसे, ये दो कार्बन है तो दो कार्बन के दरमियान पे बेटा क्या है, एक ट्रिपल बॉन्ड है। और यहाँ पर क्योंकि कार्बन की तादाद तीन है, बट मैंने प्रीवियसली बात की है कि एटलीस्ट एक पोजीशन पर ट्रिपल बॉन्ड हो तो ही क्या कहेंगे, अल्कीन कहेंगे। तो यहाँ तीन कार्बन है बट यहाँ पे एक पोजीशन पर क्या आ गया, ट्रिपल बॉन्ड आ गया। यहाँ पर कार्बन की तादाद वन टू थ्री फोर है, लेकिन यहाँ पे एक पोजीशन पर क्या है, ट्रिपल बॉन्ड है। यहाँ पर फाइव है तो यहाँ पर बट फिर भी एक ही ट्रिपल बॉन्ड मौजूद है। साइक्लिक हाइड्रोकार्बन्स क्या होते हैं? साइक्लिक हाइड्रोकार्बन्स के हवाले से चैप्टर नंबर सिक्स के अंदर हमने बात की थी। जैसे इसको अगर मैं ट्रायंगल के तौर पर ड्रॉ कर लूँ, या इसको मैं इस, इस तरह से स्क्वायर शेप में लाऊं, या इसको मैं पेंटागोनल बना डालूँ, तो ये तमाम के तमाम ही क्या हैं, साइक्लिक है। साइक्लिक कैसे हो रहे हैं इस बात को समझते हैं। अब साइक्लिक हाइड्रोकार्बन्स जो होते हैं इसका general formula C N H two N का होता है। यहाँ पे कार्बन के साथ कार्बन अटैच है, फिर मजीद एक कार्बन अटैच है, मतलब सारे के सारे सिंगल बॉन्डेडली अरेंज होते हैं। अब क्योंकि इसमें प्रोपेन और साइक्लोप्रोपेन में फ़र्क क्या होगा, दो हाइड्रोजन कम होंगे। साइक्लो एक तो नाम का फ़र्क है, नाम का फ़र्क है, नाम के साथ साइक्लो का इजाफा हो जाता है। दूसरा फ़र्क क्या आता है, दो हाइड्रोजन कम हो जाते हैं। कि अगर आप कहते हैं कि एन प्रोपेन, एन प्रोपेन की बात कर रहे हैं, एन प्रोपेन का मतलब क्या होगा बेटा, सिंगल उसमें आपने ओपन चेन की बात कर रहे होंगे, ओपन चेन हो गया, उसको आपने एन प्रोपेन का नाम दे दिया। बट अगर आप कहते हैं साइक्लोप्रोपेन, तो साइक्लोप्रोपेन का मतलब क्या होता है, उसमें आपने दो, पहली बात उसका स्ट्रक्चर बिल्कुल डिफरेंट होगा, साइक्लिक पार्ट के अंदर मौजूद होगा, और सेकेंडली क्या होगा, उसके अंदर दो हाइड्रोजन की तादाद कम होगी। ये रूल ब्यूटेन्स के लिए, रूल पेंटेन्स के लिए, तमाम साइक्लिक कंपाउंड्स पर एप्लीकेबल होता है। एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन की बात कर लेते हैं। एरोमेटिक हाइड्रोकार्बन्स जो हैं स्पेशल क्लास है साइक्लिक कंपाउंड्स की, जिसके अंदर बेंजीन रिंग्स पाई जाती है। अब ये बेंजीन रिंग्स बनती कैसे है इस बारे में देखते हैं, ऑल्दो हमें इसको आगे पढ़ना है बेंजीन के अंदर। तो देखिए यहाँ पर carbon in one, carbon two, carbon three, carbon four, carbon five, carbon six, six carbon मौजूद है। अब सिक्स कार्बन के साथ यहाँ पे इसका जनरल फार्मूला बेंजीन का होता है C six H six, C six H six मौजूद होते हैं। अब इनके साथ यहाँ पर देखिए अल्टरनेट आपको डबल बॉन्ड दिख रहे हैं, तो अल्टरनेट डबल बॉन्ड से इसको या फिर ऐसे भी लिखा जा सकता है, ऐसे भी ड्रॉ किया जा सकता है। तो ये ओवरऑल हमारे पास क्लासिफिकेशन हो गई। अब हम यहाँ पे सबसे पहले स्टार्ट करने जा रहे हैं, मोस्ट इंपॉर्टेंटली हमने पढ़ना क्या है। अब इस चैप्टर के अंदर हमने पढ़ना है एलिफेटिक्स के बारे में, एरोमेटिक्स के बारे में। एलिफेटिक के अंदर हम क्या पढ़ेंगे, methane, alkane, alkene, alkyne. Alkane के अंदर हमें पढ़ना है मीथेन, इथेन, और हमने अल्कीन्स के अंदर पढ़ना है इथीन, और हमें अल्काइन में पढ़ना है इथाइन। तो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले पहले एलिफेटिक के सैचुरेटेड कंपाउंड मीथेन से।
Methane, chemistry of methane. Methane क्या है? Methane is the first and simplest member of alkaline alkane family with a molecular formula CH4, major constituent by natural gas, जो हम पढ़कर आ चुके हैं। स्ट्रक्चर ऑफ मीथेन की बात आ रही है। स्ट्रक्चर सारे हम एक, अ, स्ट्रक्चर के अगर हवाले से बात करें, स्ट्रक्चर जो है मीथेन का कंपोज होता है एक कार्बन से, इसमें चार हाइड्रोजन होते हैं। कुछ इस तरह से बात हो रही है कि इसमें कार्बन, कार्बन और कार्बन के साथ यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, यहाँ पर एक और हाइड्रोजन है, यहाँ पर एक और हाइड्रोजन है, यहाँ पर एक और हाइड्रोजन है, चार इसके साथ मौजूद है। और इस कार्बन से कार्बन की एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन बनती है। अब एस पी थ्री हाइब्रिडाइजेशन कैसे बनती है, इसको बेटा कैसे कर सकते हैं, देखें C is equal to six, C is equal to six का मतलब क्या हो गया, कार्बन क्या है, इसके पास टोटल इलेक्ट्रॉनों की तादाद कितना होती है, छः होती है, और छः इलेक्ट्रॉन को हम सी सिक्स लिख लेते हैं। अब, अब जब हम ग्राउंड स्टेट की बात करते हैं तो ग्राउंड स्टेट पर क्या होता है, ग्राउंड स्टेट पे लिखा जाता है two two and two six, one two three respectively. Now ground state के बाद यहाँ पर आता है इसका एक्साइटेड स्टेट। एक्साइटेड स्टेट के अंदर क्या होता है, एक्साइटेड स्टेट के अंदर आकर अब यहाँ पे वन एस वैसे ही लिखा जाएगा, ये हो जाएगा two S, two P X, two P Y, two P Z, सब में एक एक इलेक्ट्रॉन हम पुट कर देंगे, ठीक है, क्योंकि कार्बन फोर ए का मेंबर है और फोर ए के मेंबर होने की बिना पर इसके पास आखिरी शेल में इलेक्ट्रॉनों की तादाद कितना होती है, चार होती है, मजीद चार से बॉन्डिंग कर सकते हैं हम, क्योंकि पढ़ रहे हैं मीथेन के स्ट्रक्चर के बारे में, तो मीथेन में क्योंकि चार जगह हाइड्रोजन है, इट्स मीन डेट कि यहाँ पर एक हाइड्रोजन, यहाँ पर दूसरा हाइड्रोजन, यहाँ पर तीसरा हाइड्रोजन, यहाँ पर चौथा हाइड्रोजन लग जाएगा। अब इसमें क्या तरतीब नज़र आती है, तरतीब ये बनती है कि हमारे पास हाइब्रिडाइजेशन जो बन रही है वो कौन सी है, एस पी थ्री। शेप क्या बनती है इसके नतीजे में, टेट्राहेड्रल, टेट्राहेड्रल, टेट्राहेड्रल के अलावा इसमें आप जो बॉन्ड एंगल बताते हैं, बॉन्ड एंगल कितने का बनता है इसमें, अबाउट वन नाइन पॉइंट टू एट, वन नाइन पॉइंट फाइव। और इसके अलावा आप इसमें बताते हैं डायामैग्नेटिक है। अब डायामैग्नेटिक का मतलब ये होता है क्योंकि इसमें फ्री इलेक्ट्रॉन नहीं पाए जा रहे तो इलेक्ट्रिकल फील्ड से अट्रैक्ट नहीं होता। अब जब आप इसके स्ट्रक्चर को ड्रॉ करते हैं तो आपको इस तरह से एक स्ट्रक्चर ड्रॉ करना होता है, ठीक है, आपको इस तरह से स्ट्रक्चर ड्रॉ करना होता है। बीच में क्या इसमें आ गया कार्बन, कार्बन के बाद यहाँ पे एच एक लगा हुआ है, यहाँ पर एक एच लगा हुआ है, यहाँ पर एक एच लगा हुआ है, यहाँ पर एक एच लगा हुआ है। यहाँ पर हमने क्या ड्रॉ कर दी, चारों एच को ड्रॉ कर दिया। तो ये आपके पास क्या बन गया, स्ट्रक्चर ऑफ मीथेन का टॉपिक बन गया। फोर इसमें S P three hybridise orbitals मौजूद है जो ओवरलैप करके बेंजीन को बना रहे होते हैं, मीथेन को बना रहे होते हैं। Now we are moving toward, इसके बाद आपके पास जो शेप बनती है आपने इस शेप को भी ड्रॉ कर लेना है। ये शेप भी इंपॉर्टेंट इस सवाल के साथ हिस्सा है, इसके अंदर आपने इसको इस तरह से मेंटेन कर लेना है।
नाउ अब हम स्टार्ट करेंगे, स्ट्रक्चर का काम कंप्लीट हो गया। स्ट्रक्चर के बाद हम पढ़ेंगे प्रिपरेशन के हवाले से कि प्रिपरेशन ऑफ मीथेन, मीथेन को किस तरह से प्रिपेयर किया जा सकता है। सबसे पहले पहले मीथेन को प्रिपेयर करते हैं सोडियम एसीटेट के साथ। देखिए सोडियम एसीटेट से क्या होगा कि C H three C H three C double O N A plus N A O H, इसके नतीजे में क्या होगा देखते हैं। देखिए बेटा यहाँ पर जो है ना ये है सोडियम एसीटेट। एसीटेट किसे कह रहे हैं, ये जो पहला पार्ट है इसका सी डबल ओ तक का एसीटेट है, साथ में सोडियम लग गया तो क्या बन गया, सोडियम एसीटेट बन गया, ठीक हो गया। और ये क्या है, कास्टिक सोडा। कास्टिक सोडा के साथ जब हम इसको रिएक्शन करवाते हैं तो H जाकर इस सी एच थ्री के साथ ऐड होता है और बन जाता है सी एच फोर, और लेफ्ट बिहाइंड बचा यहाँ पे सी डबल ओ एन ए और यहाँ पे N A O. N A O जब सी डबल ओ एन ए के साथ रिएक्शन करता है तो बनाता है N A two C O three. तो मेन प्रोडक्ट में हमें क्या चाहिए था, अल्केन। अल्केन की पहली क्लास मीथेन, तो यहाँ पे हमने क्या प्रिपेयर कर लिया, मीथेन को प्रिपेयर कर लिया। अब दूसरी यहाँ पे मेन हेडिंग यहाँ पर मौजूद है। पहली क्लास हमने क्या देखा, from sodium acetate. Now by the reduction of methyl iodide. अब रिडक्शन ऑफ मिथाइल आयोडाइड कैसे होगा, रिडक्शन का मतलब बेटा क्या होता है, रिडक्शन का मतलब होता है एडिशन ऑफ हाइड्रोजन। तो हाइड्रोजन को दो तरीके से ऐड करेंगे। अब एक जो रिडक्शन यहाँ पर टेक प्लेस करेगी, एक जो रिडक्शन टेक प्लेस कर रही है उसके अंदर हम इस्तेमाल करते हैं मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन, और जो दूसरी इसमें इस्तेमाल हो रही होती है इसमें हम इस्तेमाल करते हैं अटोमिक हाइड्रोजन, अटोमिक या फिर नेसेंट हाइड्रोजन का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। अब देखें होता क्या है कि सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल हम रिएक्शन किससे करवाएंगे, हम alkyl halide का इस्तेमाल करेंगे, रिडक्शन ऑफ alkyl halide. अब alkyl halide हमें क्यों बनाना है, मीथेन है, तो मैं यहाँ पे क्या चूज़ करूँगा, यहाँ पर मैं चूज़ करूँगा मिथाइल आयोडाइड। मिथाइल आयोडाइड के साथ मैं क्या करवाऊँगा, मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन का पहले रिएक्शन करवा लेता हूँ। जब मैं मॉलिक्यूलर हाइड्रोजन से रिएक्शन करवाता हूँ तो यहाँ पर कैटलिस्ट मुझे क्या लेना पड़ता है, निकल, प्लेटिनम, प्लेडियम। तो ये आपने हमेशा याद रखना है कि जब भी आप हाइड्रोजनेशन करवा रहे हो तो आपने तीनों कैटलिस्ट में से किसी एक का इस्तेमाल कर ले, रिएक्शन हमेशा सेम आएगा। तो H जो है ये टूटता है, H ब्रेक होकर क्या बना लेता है, दो H पे कन्वर्ट होता है, एक H I के साथ मिलकर बना लेगा HI और दूसरा H सी एच थ्री के साथ मिलकर क्या बना लेगा सी एच फोर, जो कि हमारे मीथेन मेन प्रोडक्ट के तौर पे मौजूद है। दूसरा इसका जो रिएक्शन है ये ए वाला पार्ट हो गया इसका। दूसरा जो इसका एटॉमिक हाइड्रोजन का रिएक्शन है, देखिए इस इक्वेशन में क्या लिखा गया जा रहा है कि C H three I two H जो एटॉमिक फॉर्म में साथ में जिंक और एच सी एल है, तो जिंक और एच सी एल में एज अ कैटलिस्ट के तौर पे काम नहीं कर रहे बल्कि एक साइड रिएक्शन को शो कर रहे हैं कि सबसे पहले पहले तो ये होगा कि जिंक जब एच सी एल के साथ रिएक्शन देगा तो ये क्या करेगा, इसके क्लोरीन को निकाल लेगा, तो बन जाएगा Z N C L two और पीछे दो हमारे पास जो हाइड्रोजन बनेंगे ये क्या कहलाएंगे, नेसेंट हाइड्रोजन। और ये नेसेंट हाइड्रोजन फर्दर मोर क्या करेंगे, ये जाकर alkyl halide से रिएक्शन करेंगे और इसके नतीजे में, अ, मेन प्रोडक्ट बनाएंगे। तो यहाँ पर आकर अब हमारे पास क्या alkyl halide है, सी एच थ्री आई के साथ जब आप दो एटॉमिक हाइड्रोजन को प्लेस करेंगे तो यहाँ पर देखें क्या होता है, यहाँ पर आपने कोई कैटलिस्ट का इस्तेमाल नहीं किया, फ़र्क है, फ़र्क क्या है, आपने मॉलिक्यूलर के साथ जब इस्तेमाल किया था तो वहाँ पर निकल प्लेटिनम प्लेडियम का इस्तेमाल कर रहे थे, बट यहाँ पर जब आप एटॉमिक के साथ इस्तेमाल करते हैं, नेसेंट के साथ करते हैं, एज सच आपको कोई कैटलिस्ट की नीड नहीं पड़ती है। तो सिंपल एक एच जाकर इसके साथ कंबाइंड हो जाएगा और एक एच आयोडीन के साथ कंबाइंड होगा, ये बन जाएगा सी एच फोर और साथ में बन जाएगा एच आई हाइड्रोजन आयोडाइड बन जाएगा। फर्दर मोर हमारे पास जो है मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड जो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट के नाम से मौजूद है, तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट में किस तरह से रिएक्शन होता है देखते हैं। ये पार्ट हो गया। अब दम, अ, देन हम देखें ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से, तो ग्रिग्नार्ड रिएजेंट से कैसे होगा, ग्रिग्नार्ड रिएजेंट जो है इसमें है C H three M G I, हम इसमें वाटर का, अ, वाटर के साथ रिएक्शन करवाते हैं। तो वाटर के साथ रिएक्शन करवाने पर देखें, अ, इस पर चार्ज है अभी नेगेटिव का, इस पे चार्ज है पॉजिटिव का, इस पे चार्ज है पॉजिटिव का, इस पे चार्ज है नेगेटिव का, तो नेगेटिव पॉजिटिव अट्रैक्शंस होती हैं। तो यहाँ पर नेगेटिव पॉजिटिव जाएंगे और इसके बिना पर क्या बनेगा, सी एच थ्री और एच क्या बन जाएगा, C H four, C H four के बाद यहाँ पर बन जाएगा एम जी, एम जी के साथ बनेगा यहाँ पर आई, आई के साथ यहाँ लग जाएगा ओ एच, इसको कहेंगे मैग्नीशियम आयोडो बेस, मैग्नीशियम आयोडो बेस। तो इस तरह से हमने क्या किया, इसकी केमिकल, अ, जो प्रॉपर्टीज, अ, प्रिपरेशन थी मीथेन की उसको कवर कर लिया आसान तरीके से, मैंने यहाँ पे समझा दिया, ये तमाम इक्वेशंस को उठाकर आसान लफ्ज़ों में यहाँ पे मैंने दोबारा से बता दिया। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है तो फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को रीड कर लीजिएगा क्या होता है ना। इसके अंदर इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है इसका केमिकल प्रॉपर्टीज़ का, उसकी तरफ मैं मूव करता हूँ। केमिकल प्रॉपर्टीज़ के अंदर क्या पढ़ रहे होते हैं, तो केमिकल प्रॉपर्टीज़ में जाने से पहले इसको आप लोग कॉपी कर लेंगे, तो इसको मैं रिमूव करता हूँ ताकि बात समझाने में आसानी हो। तो केमिकल जो रिएक्शन की बात करते हैं इसमें हेलोजिनेशन रिएक्शन आता है, और हेलोजिनेशन रिएक्शन जो है एग्जाम्पल ऑफ सब्सटीट्यूशन रिएक्शन ही एक तरीके से। यहाँ पे क्या it is an example of substitution reaction. देखिए सब्सटीट्यूशन रिएक्शन में क्या होता है, लाइक दिस, यहाँ पर हम अब सी एच फोर के साथ सी एल टू को मिलाएंगे और इसमें एक ज़रूरी चीज़ ऐड कर देंगे, वो क्या है, कैटलिस्ट इसका यूवी लाइट है, ठीक है। तो इसके नतीजे में क्या होगा, यहाँ पर सब्सटीट्यूशन टेक प्लेस करेगी। सब्सटीट्यूशन कैसे हो रही है, सी एच थ्री, एक एच निकल के सी एल के पास आएगा, सी एल एक अपना सी एल यहाँ पे शामिल कर देगा, ये हो गया सी एच थ्री और प्लस यहाँ पे क्या बन गया, एच सी एल बन गया। तो अब देखें जिस तरह से आप अगर आप फुटबॉल का मैच देखते हैं तो उसमें सब्सटीट्यूशन होती है। सब्सटीट्यूशन कैसे भेजी जाती है कि अबाउट सम टाइम स्पेंड होने के बाद अब जो है आप देखते हैं वो कार्ड शो करते हैं जिसके अंदर से रेड और ग्रीन लाइट जल रही होती है। रेड का मतलब वो प्लेयर अब ग्राउंड से बाहर आएगा और जो ग्रीन है वो ग्राउंड में इन होने जा रहा है। तो वो एक प्लेयर बाहर गया, एक प्लेयर इन हो गया। It's mean total number of eleven remain है और उसके अंदर ऐसा कोई चेंज देखने में नहीं आया, वो उसको सब्सटीट्यूशन कहते हैं। तो यहाँ पर भी क्या हो रहा है कि C H three C L C H four C L two है, ठीक है। अब यहाँ पर ये क्या कहलाएगा, इसका नाम होगा, इसका नाम होगा क्लोरोमीथेन। क्लोरोमीथेन के बाद फर्दर मोर, क्योंकि अभी इसमें एच मौजूद है तो ये क्या बन जाएगा, C H three C L plus C L two, और इसके नतीजे में अगेन यहाँ पे सेम कंडीशन अप्लाई करेंगे, C H two C L two plus यहाँ पे एच सी एल बनेगा। और C H two C L two H C L के बाद इसका नाम क्या होगा, इसका नाम होगा dichloromethane, dichloromethane. Now further more आपने डाइक्लोरोमीथेन का इस्तेमाल करना है, C H two C L two plus C L two, इसके नतीजे में क्या होगा, यहाँ पे आ जाएगा C H C L three plus H C L. अब जो C H C L three H C L बने इसके दो नाम है, एक को हम जानते हैं ट्राई क्लोरो, अ, मीथेन से और दूसरा इसका नाम होता है ट्राइक्लोरोथेन के अलावा क्लोरोफॉर्म, ए के A chloroform also known as chloroform. Then यहाँ पर आके क्लोरोफॉर्म की मजीद हम क्या करवाते हैं, C H C L three plus H C L के एडिशन करवाते हैं। इसके नतीजे में क्या होता है कि आखिरी, अ, एच सी एल, अ, सॉरी यहाँ पर सी एल टू का ही, अ, सी एल टू की ही एडिशन होगी, सी एल टू की एडिशन करवाते हैं तो यहाँ पे बन जाएगा C C L four plus H C L. अब जो सी सी एल फोर बना है इसका नाम क्या होता है, इसका नाम होता है कार्बन टेट्राक्लोराइड या मिथाइल, अ, मिथाइल टेट्रा, अ, क्लोराइड, जिसको कहते हैं कार्बन टेट्राक्लोराइड। तो ये इस तरह सब्सटीट्यूशन रिएक्शन कंप्लीट होते हैं जो एज इट इज़ वहाँ पर मेंशन थे, उसको उठाकर हम यहाँ पे एक एक further more step by step समझे, काम को आसान करके कि इसमें किस तरह के रिएक्शन टेक प्लेस हो रहे होते हैं। नेक्स्ट हमारे पास जो यहाँ पे मौजूद है कुछ सवालात दिए गए हैं कि आपको केमिकल टेस्ट करना है अल्केन अल्कीन का, इथेन इथीन का, और इन फार्मूलाज के आपने यहाँ पे नेमिंग करनी है और आपने बताना है कि मिथाइल आयोडाइड को सोडियम मेटल से ट्रीट करते हैं तो क्या होता है, अल्केन्स के रिएक्शंस के बारे में बताना है और इसके आपको इस रिएक्शन के बारे में बताना। आगे हम फर्दर मोर बढ़ते चले जाएंगे। अब हमारे पास मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन है, जो अभी आपने सब्सटीट्यूशन का काम किया इस पर मैकेनिज्म आता है। और ये जो सब्सटीट्यूशन है इसके बारे में एक बात जान लीजिएगा कि ये जो हमने पीछे सब्सटीट्यूशन की थी ये कौन सी वाली सब्सटीट्यूशन है, ये सब्सटीट्यूशन होती है फ्री रेडिकल सब्सटीट्यूशन रिएक्शन।
Free radical substitution reaction के अंदर क्या होता है कि यहाँ पर मौजूद सबसे पहले पहले तो यहाँ पर जो क्लोरीन गैस है, सनलाइट या यूवी लाइट के प्रेजेंस में क्लोरीन गैस अपने रेडिकल में ब्रेक होता है। ये रेडिकल जाके स्टेबल सी एच फोर के मॉलिक्यूल से रिएक्शन करता है और उसको अल्काइल के रेडिकल में कन्वर्ट कर देता है। अल्काइल के रेडिकल जब एक क्लोरीन के मॉलिक्यूल से टकराता है तो जाके जाके दोबारा क्या बना लेता है, सी एच थ्री सी एल बन जाता है, एक क्लोरीन का रेडिकल बन गया, अगेन जाके वो रिएक्शन करेगा, तो ओवरऑल फ्री यहाँ पे रिएक्शन चलता चला जा रहा होगा। नेक्स्ट हमारे पास मौजूद है, आ, इसमें जो केमिकल रिएक्शंस अल्केन के होते हैं उसमें से केमिकल कंबस्शन रिएक्शन मौजूद है। तो देखिए कंबस्शन रिएक्शन में होता क्या है, कंबस्शन रिएक्शन में जब भी किसी हाइड्रोकार्बन को, जैसे सी एच फोर के साथ हम ऑक्सीजन को रिएक्शन करवा रहे हैं, इसके नतीजे में कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का मॉलिक्यूल बनता है। ये कंबस्शन रिएक्शन की पहचान है कि कंबस्शन के मॉलिक्यूल के रिएक्शन के अंदर हमेशा क्या होता है कि आप जब भी रिएक्शन करवा दें उसमें क्या चीज़, दो कॉमन चीज़ बनती है, वो बनती है कार्बन डाइऑक्साइड और वाटर का मॉलिक्यूल, साथ में कोई हीट भी रिलीज हो रही होती है। तो ये सेम एज इट इज़ वो रिएक्शन है जैसे हमारी बॉडी के अंदर जब आप कोई खाना खाते हैं तो आप इनहेल करते हैं ऑक्सीजन को, एक्सहेल करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड को, तो बॉडी के अंदर भी कंबस्शन मैकेनिज्म टेक प्लेस कर रहा होता है। उसमें आप यहाँ पे फूड को प्लेस कर दें, ऑक्सीजन है जब फूड के साथ ऑक्सीजन रिएक्शन करते हैं तो कार्बन डाइऑक्साइड गैस बनती है और वाटर के मॉलिक्यूल रिलीज हो रहे होते हैं। तो अब देन इसके बाद इसमें मौजूद है लास्ट में यूजेस ऑफ मीथेन, और मीथेन के बारे में याद कर लेंगे कि इसकी यूजेस क्या होती है। नेक्स्ट टॉपिक हम यहाँ पे इथेन का करने जा रहे हैं, जो इसी क्लास का सेकंड मेंबर, इसमें कार्बन की तादाद दो होती है। नेक्स्ट हम यहाँ पे देखने जा रहे हैं इथेन के इथेन के बारे में, जो कि अल्केन्स की फैमिली का ही दूसरा मेंबर है और सेकंड मेंबर है अल्केन के फैमिली का। इसका general formula C two H six का होता है। आ, तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पे स्टार्ट करेंगे अल्केन्स के बारे में। अल्केन के स्ट्रक्चर के बारे में समझते हैं कि अल्केन का स्ट्रक्चर किस तरह से ड्रॉ किया जाता है। सेम एज इट इज़ इसमें भी कार्बन में टोटल छः नंबर ऑफ क्या होते हैं, इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। तो इसकी ग्राउंड स्टेट के बारे में सबसे पहले देखा जाएगा, ग्राउंड स्टेट में इलेक्ट्रॉन से कैसे मौजूद होते हैं। तो एट ग्राउंड स्टेट इसमें one S two, two S, two P X, यहाँ पे आता है two P, two S two and two P X two आ रहा होता है। और फिर जब हम इसकी बात करते हैं एक्साइटेड स्टेट की, तो एक्साइटेड स्टेट में क्या आता है, एक्साइटेड स्टेट के अंदर आता है one S two, two S, two P X, two P Y, two P Z होता है, ठीक है। तो टू पी इसमें क्या आ जाता है, फिर जेड आ जाता है, two P Y, two P Z, एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन। अब क्योंकि इसमें स्ट्रक्चर की बाइज बात की जाए तो इसमें स्ट्रक्चर ऐसा है कि कार्बन के साथ कार्बन है और फिर मजीद यहाँ पे एक कार्बन हाइड्रोजन, एक हाइड्रोजन और यहाँ पे एक हाइड्रोजन है, यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, यहाँ पर एक हाइड्रोजन है, यहाँ पर एक हाइड्रोजन है। तो मीन्स दैट यहाँ पे एक पहले कार्बन लगेगा, फिर एक हाइड्रोजन लगेगा, फिर एक हाइड्रोजन लगेगा और फिर यहाँ पर एक हाइड्रोजन लगेगा। तो अगर इसे क्लासिफिकेशन के बारे में समझाया जाए तो बन जाता है again S P three. S P three कैसे, एक एस है, बाकी एक दो तीन से पी आ एस पी थ्री आ जाते हैं। और ये होता कैसे, ये भी टेट्राहेड्रल है।
टेट्राहेड्रल है, बॉन्ड एंगल इसका 109.5 का होता है और ये डायमैग्नेटिक होते हैं। अगर इसकी शेप के बारे में हम ड्रॉ करते हैं तो इसकी शेप कुछ यूँ बनती है कि सबसे पहले आप एक बनाएंगे स्ट्रक्चर, ठीक है, और इसके बाद फिर आप क्या कर लेंगे, दूसरा स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेंगे। तो एक दफ़ा आपने एक सी एच थ्री के लिए बनाया और दूसरी दफ़ा आपने एक सी एच थ्री के लिए बनाया, तो यहाँ पे कार्बन और यहाँ पे कार्बन आ जाएगा, एक यहाँ पर आ जाएंगे, एक यहाँ पर सी एच थ्री आ जाएगा, एक यहाँ पर आ जाएगा, एक यहाँ पर एच आएगा, एक यहाँ पर एच आएगा, एक यहाँ पर एच आएगा। तो इसको अगर हम इस तरह स्ट्रक्चरल फॉर्म में बनाएं तो कार्बन के साथ क्या आ गया, कार्बन, एक जानिब एच आ गया, एक जानिब एच आ गया, एक जानिब एच आ गया। इसी तरह से यहाँ पर इस तरह से मौजूद बनेगा। ये इसका क्या हो गया, मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल ट्रीटमेंट कह लें या स्ट्रक्चर ऑफ इथेन कह लें, बात यहाँ पर आके इस तरह से लाइक दिस यहाँ पर आके कंप्लीट होती है। तो अब हम यहाँ पे प्रिपरेशन के हवाले से बात करने जा रहे हैं कि इसकी प्रिपरेशन किस तरह से होती है। प्रिपरेशन ऑफ इथेन, इथेन को प्रिपेयर करते हैं सबसे पहले पहले किससे, इथाइल आयोडाइड को रिएक्शन करवा के। तो इथाइल आयोडाइड की हमने क्या करवाना है, रिडक्शन करवाई होती है, जिस तरह से हमने पहले पढ़ा था मीथेन, तो वैसे ही यहाँ पर इथाइल आयोडाइड की भी क्या करवाते हैं, रिडक्शन करवाते हैं। इसकी रिडक्शन कैसे होती है, लाइक दिस, यहाँ पर ऑब्जर्व किया जाए, आ, ये मौजूद है जिंक या कॉपर और साथ में अल्कोहल है। तो जिंक कॉपर अल्कोहल के साथ जब रिएक्शन करेगा तो इसके नतीजे में क्या बनेगा, नेसेंट हाइड्रोजन। अब ये नेसेंट हाइड्रोजन क्या करता है, nascent hydrogen further more ethyl iodide के साथ रिएक्शन करता है। तो इसके नतीजे में यहाँ पर क्या बन जाता है, इथेन बनता है, और इथेन के साथ क्या बन जाता है, हाइड्रोजन आयोडाइड बनता है। और फिर दूसरा यहाँ पे वुड्स रिएक्शन है, या उसको वुड्स सिंथेसिस भी कहते हैं। तो वुड्स सिंथेसिस या रिएक्शन के अंदर याद रखना ये है, इसमें सोडियम मेटल का इस्तेमाल करते हैं। तो यहाँ पे हमारे पास, अ, मिथाइल आयोडाइड मौजूद है। मिथाइल आयोडाइड को सोडियम मेटल के साथ in the presence of ether solvent के रिएक्शन करवाते हैं। तो सोडियम क्या करता है, यहाँ पर मौजूद आयोडीन को निकाल लेता है। अब आयोडीन निकल के यहाँ पे कितना सी थे, दो सी, और यहाँ पे सिक्स कितना सिक्स है, तो सी टू एच सिक्स की फॉर्मेशन हो जाती है। और इस तरह से यहाँ पर हमारे पास इथेन की प्रोडक्ट फॉर्म हो जाती है। नेक्स्ट हमारे पास यहाँ पर, अ, कुछ सवालात हैं पास पेपर के, जैसे कि अल्कीन अल्कीन का डिफरेंस है। यहाँ पर हमें कंप्लीट डायरेक्शंस करने हैं। यहाँ पे मैं ऑर्बिटल ट्रीटमेंट ऑफ इथीन जो पीछे मैंने पढ़ाया इथीन है, इथीन को पढ़-, पढ़ना है और देन आगे पढ़ने जाएंगे। इस तरह से मजीद इसमें देखते जाएंगे क्या क्या चीज़ें मौजूद हैं। अगेन ये नेक्स्ट पास पेपर के सवाल हैं। अब हम दूसरे method from, uh, methyl magnesium iodide से इसको प्रिपेयर करने जा रहे हैं। फ्रॉम मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड, जिसे ग्रिग्नार्ड रिएजेंट भी कहते हैं। अगेन सेम देखें, जिस तरह मीथेन में था उसमें हमने इस्तेमाल किया था C H three M G I, यहाँ पे इस्तेमाल करें C two H five, M G I. Why? Because यहाँ पर जब एक एच आकर इसके साथ लगेगा।
एक एच आकर इसके साथ लगेगा तो हो जाएगा C two H five, C two H six में कन्वर्ट होगा और ये एम जी के साथ लगकर क्या हो जाएगा, M G O H I बन जाएगा। तो क्या बन गया, मिथाइल मैग्नीशियम आयोडाइड बन गया। दूसरा यहाँ पर मौजूद है हमारे पास catalytic hydrogenation of ethene. Catalytic hydrogenation of ethene का मतलब क्या होता है कि अगेन ये रिडक्शन का ही प्रोसेस है। प्रीवियसली हमने इसको रिडक्शन पढ़ा था, यहाँ पर कैटालाइटिक हाइड्रोजनेशन के नाम से कहा जा रहा है। अब इसमें आ, पहले आपने प्लेटिनम पढ़ा, यहाँ पे निकल पढ़ लें, प्लेटियम को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो अब ये क्या है, C two H four, C two H four कैसे लिखा जाएगा, C C two H four, two plus two कितना हो गया, फोर हो गया। जब हम इसमें करवा देंगे एच टू हाइड्रोजन को ऐड, इसके बिना पर क्या होगा, यहाँ से बॉन्ड टूटेगा, यहाँ से एक बॉन्ड टूटा और बॉन्ड के टूटने के बाद यहाँ पर क्या हो गया, एक वैलेंसी यहाँ पे ओपन, एक वैलेंसी यहाँ पे ओपन, तो एक जो एच था यहाँ पर लग गया, एक एच कहाँ लग गया, यहाँ पर लग गया। तो ओवरऑल इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, और C H three C H three भी कर सकता हूँ, या फिर इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ, सी टू एच सिक्स करके लिख सकता हूँ। तो ये हाइड्रोजनेशन के बाद ही कुछ प्रोडक्ट्स हैं जो यहाँ पर हमें नजर आ रही हैं। फिजिकल प्रॉपर्टीज है, देन केमिकल प्रॉपर्टीज के बाद से बात करते हैं। तो केमिकल प्रॉपर्टीज भी सेम एथेन वाले ही हैं। इसमें कंबस्शन रिएक्शन शो किया जा रहा है कि कंबस्शन करके अगेन क्या कर रहा है, ये कार्बन डाइऑक्साइड बना रहा है और वाटर बना रहा है। एक बात तो हम जानते हैं, कोई भी ऑर्गेनिक कंपाउंड या हाइड्रोकार्बन को अगर ऑक्सीजन के प्रेजेंस में कंबस्ट किया जाता है तो वो क्या बनाता है, कार्बन डाइऑक्साइड बनाता है और वाटर के मॉलिक्यूल को बना रहा होता है। देन इसमें हेलोजिनेशन रिएक्शन आता है, halogenation like a substitution reaction again यहाँ पे सेम होगा। इसमें क्या मौजूद है, C H three C H three के साथ जब सी एल टू ऐड करते हैं तो एक हाइड्रोजन निकल गया, एक क्लोरीन ऐड हो गया। मजीद जब सी एल टू ऐड करते हैं तो इसके अंदर हमारे पास वन वन डाइक्लोरो इथेन बन सकता है, या तो उसमें वन टू डाइक्लोरो इथेन की फॉर्मेशन पॉसिबल होती है। तो यहाँ तक का सेगमेंट हमारा कंप्लीट होता है इथीन को लेकर। अब नेक्स्ट सेगमेंट हम देखने जा रहे हैं इथीन को। इथीन क्या है, first member of alkene family. First member alkene family है जिसका सी टू एच फोर है। जनरल फार्मूला देखा जाए तो इसमें जनरल फार्मूला यू बनता है सी टू, जनरल फार्मूला में जो मैं सी टू एच फोर, तो खैर इसका फार्मूला अपना है, इसको लिखा जाए तो सी एन एच टू एन के साथ हम इसको माइनस टू के साथ इसको मेंशन कर रहे होते हैं। अब इसमें देखा जाए ना तो इसका जनरल, इसका स्ट्रक्चर फार्मूला ये मौजूद है। अबाउट कोल गैस में नाइन परसेंट पाया जा रहा है। स्ट्रक्चर के हवाले से इथीन की बात करें तो इसका स्ट्रक्चर कुछ यूँ बनता है। मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल ट्रीटमेंट की बात हो रही है कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल ट्रीटमेंट के अंदर।
अ, अगर हम यहाँ पे बात कर रहे हैं molecular, molecular orbital treatment of ethene, तो इथीन के पास अगेन चेक किया जाए तो कार्बन के पास टोटल छः इलेक्ट्रॉन मौजूद है और छः इलेक्ट्रॉन की मौजूदगी की बिना पर यहाँ पर क्या आता है, ये आ जाएगा ग्राउंड स्टेट और आ जाएगा एक्साइटेड स्टेट। तो ग्राउंड और एक्साइटेड स्टेट की बात अगर कही जाए तो ग्राउंड स्टेट का अंदर होता है one S two, two S two, two P two. अब यहाँ पे एक्साइटेड पे जाएं, एक्साइटेड पे आता है one S two, two S, two P X, two P Y, two P Z, one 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 and one. अब यहाँ पर मौजूद क्या होता है कि क्योंकि इसके फार्मूला इस तरह से कि कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड है, यहाँ पे एक एच है, यहाँ पर एक एच है, यहाँ पर एक एच है, यहाँ पर एक एच है, तो मतलब इसमें ये देखा जाता है कि कार्बन के साथ पहले तो एक कार्बन अटैच है, फिर इसके साथ एक हाइड्रोजन अटैच है और फिर इसके साथ एक हाइड्रोजन अटैच है। जो तीन ऑर्बिटल बने, ये तीनों ऑर्बिटल कैसे होंगे, ये हो गए हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल। और हाइब्रिडाइज्ड ऑर्बिटल की तादाद कितने इसमें तीन है। कैसे तीन है, एक एस है और बाकी इसमें दो क्या है, एस पी टू है। और इसकी शेप क्या बन गई, इसकी शेप बनती है ट्राइगोनल। ट्राइगोनल के अलावा इसमें बॉन्ड एंगल वन ट्वेंटी का पाया जाता है और ये होते हैं, अ, डायमैग्नेटिक अगेन, ये हो जाते हैं डायमैग्नेटिक। अब डायमैग्नेटिक के बाद अब यहाँ पे जो नेक्स्ट चीज़, चीज़ हमें दिखती है वो क्या है, इसके स्ट्रक्चर को ड्रॉ करना। इसके स्ट्रक्चर को ड्रॉ यूँ किया जा सकता है कि सबसे पहले पहले हम यहाँ पे नॉर्मली इसके ऑर्बिटल को ड्रॉ करते हैं। ऑर्बिटल ड्रॉ करने के बाद इसमें एक अनहाइब्रिडाइज ऑर्बिटल रह गया, इसको भी यहाँ पे हमने इस तरह शो किया हुआ है, इसको हम यूँ तरह ड्रॉ कर लेते हैं। ये अनहाइब्रिडाइज ऑर्बिटल है, सेम एज इट इज यहाँ पे दूसरा जैसे यहाँ पे बना हुआ है, उठा के मेंशन किया, ये उठा के एक और यहाँ पे एक आपने सी एच थ्री के लिए भी काम किया और सेम एज इट इज दूसरे सी एच थ्री के लिए भी काम कर लेंगे। और यहाँ पर आकर ये दोनों अरेंज करके इस तरह लिखा जाएगा। तो शेप इसका एंगल क्या बनता है, एंगल इसका कोई ट्रायंगल लाइक बन रहा है, ट्रायंगुलर इसकी क्या बन जाती है, शेप बन जाती है। तो देन अब यहाँ पर हम देखने जा रहे हैं इसकी, अ, प्रिपरेशन ऑफ इथीन के लिए, इथीन को किस तरह प्रिपेयर किया जाता है। सबसे पहले पहले इसको हम प्रिपेयर करते हैं dehydro, uh, dehydrate, dehydration of alcohol in the presence of H two S O four. अब डिहाइड्रेशन ऑफ अल्कोहल के पास हमारे पास ये एग्जांपल्स मौजूद हैं, अल्कोहल की डिहाइड्रोजनेशन कैसे करवाई जा रही होती है। देखिए भाई, फर्स्ट ऑफ ऑल हमारे पास अल्कोहल जो है वो है सी, फर्स्ट ऑफ ऑल जो अल्कोहल हमारे पास मौजूद है वो है C H three C H two and O H. अब यहाँ पर हम एज अ यहाँ पे H two S O four का इस्तेमाल करने जा रहे हैं। इसके नतीजे में क्या होगा, यहाँ से निकलेगा एक एच, यहाँ से निकलेगा ओ एच, ठीक है। तो इसको अगर मैं, अ, मज़ीद दूसरे फॉर्म में लिखकर समझाना चाहूँ आसान करके मज़ीद, तो इसको ऐसे भी लिखा जा सकता है कि कार्बन के साथ यहाँ पर आप कार्बन के साथ आप यहाँ पे चार वैलेंसी होती है, इसके साथ एक और कार्बन लगा हुआ है, इसकी मजीद चार वैलेंसी हो गई। यहाँ पे एक एच लगा है, यहाँ पे एक एच लगा है, यहाँ पे एक एच लगा है, यहाँ पे एक एच है, एक मजीद एच है, एक ओ एच है। तो ये क्या हो गया, इथाइल अल्कोहल हो गया। इथाइल अल्कोहल की करवाना डिहाइड्रेशन। तो डिहाइड्रेशन के नतीजे में यहाँ से क्या निकल रहा है, यहाँ से निकल रहा है इसके ओ एच का ग्रुप, और यहाँ से क्या निकल रहा है, ओ ग्रुप, एच ग्रुप। जब यहाँ से H and O H group निकल जाएंगे तो पीछे क्या बचेगा, ये जो कार्बन है, कार्बन दिखा जाएगा, यहाँ पर एक एच आ गया ये वाला, और यहाँ पर एक एच ये मजीद आ गया। देन इस कार्बन को लिखा जाएगा, इस कार्बन के साथ यहाँ पे एक मजीद एच लगाया जाएगा, एक यहाँ पे मजीद एच लगाया जाएगा। अब ये कार्बन की वैलेंसी कंप्लीट नहीं है, एक इसकी वैलेंसी भी खाली हो गई, एक इसकी वैलेंसी भी खाली हो गई है। तो हमने यहाँ पे क्या करना होता है, दोनों की वैलेंसी को कंप्लीट करने के लिए आपस में एक बीच में बॉन्ड बना लेना है। तो यहाँ पर क्या आता है, बीच में इनके फिर बॉन्ड बन जाता है। इस बॉन्ड के नतीजे में अभी तक जितने भी आप बॉन्ड यहाँ पे देख रहे हैं सारे के सारे कौन से सिग्मा बॉन्ड है। अब जो एक और बॉन्ड यहाँ पे लग गया, कौन सा बन गया, पाई बॉन्ड बन गया। तो आपने क्या किया, आपने एथेनॉल का इस्तेमाल किया। एथेनॉल में आपने एच टू एस ओ फोर के प्रेजेंस में क्या बना लिया, एल्कीन की फॉर्मेशन कर ली, एल्कीन में आपने इथीन की फॉर्मेशन की है। यहाँ पर यही बात कही जा रही है कि सबसे पहले on mixing ethanol sulphuric acid ratio one by two पे मिलाना है, ये बात आपको याद होनी चाहिए। तो यहाँ पर दिखाया जा रहा है कि ये है एथेनॉल, ये एच टू एस ओ फोर है, तो पहले इथाइल हाइड्रोजन सल्फेट की फॉर्मेशन होती है, देन फर्दर मोर हीट करने के बाद ये इस तरह से अल्कीन में कन्वर्ट होती है। ये मैकेनिज्म वाली बात है, पेपर में आपको एक्चुअली इस तरह बताना नहीं है, आपको ये रिएक्शंस देना है कि इसमें एच टू एस ओ फोर से दिखा रहे हैं, ए एल टू ओ थ्री से दिखा रहे हैं, इसमें आपको आ, इस तरह से एच थ्री पी ओ थ्री से दिखा रहे हैं। तो इन तीन इक्वेशन में फ़र्क क्या है, इनमें फ़र्क ओनली कैटलिस्ट का और कंडीशन का है, बाकी इसमें आपने इस्तेमाल एच टू एस ओ फोर ही किया है और प्रोडक्ट आपको इसमें अल्कीन ही मिल रही है। देन हम यहाँ पे फर्दर मूव मूव करते हैं by dehydrohalogenation of ethyl chloride. Dehydrohalogenation of ethyl chloride के अंदर क्या होगा कि इसमें मौजूद, देखें इसमें मौजूद के ओ एच का इस्तेमाल करते हैं। के ओ एच के अल्कोहलिक के ओ एच है, तो इसमें से अल्कोहलिक के ओ एच में से के का काम है सी एल को रिमूव करना और ओ एच का काम है यहाँ से एक एच को रिमूव करना। अब इस कार्बन से क्योंकि एच एक निकल गया, C two S C H two बन गया, एक वैलेंसी खाली हो गई, इस सी एच टू में से एक क्लोरीन निकल गया, इसकी एक वैलेंसी खाली हो गई, जब दो वैलेंसी खाली होती है बीच में एक बॉन्ड बनता है, तो ये क्या बन जाता है, इथीन की इस तरह से प्रिपरेशन हो जाती है। देन हम मूव करते हैं नेक्स्ट प्रोसीजर के ऊपर, वो है dehalogenation of one two dichloro ethane, जिसको विजिनल डाइक्लोराइड के नाम से जाना जाता है। सबसे पहले आपको मैं क्लियर करता चलूँ कि विजिनल का मतलब क्या होता है। विजिनल का मतलब ये होता है कि लाइक दिस एडजेसेंट कार्बन पे कोई ग्रुप लगा दे, विजिनल अल्कोहल भी बना सकते हैं, विजिनल जैसे यहाँ पे हैलाइड या अल्काइल मौजूद है, तो इसमें हम जिंक के साथ इसको ट्रीट करते हैं। जिंक का काम क्या होता है, यहाँ पर मौजूद दोनों क्लोरीन को रिमूव करवा देना। ये जिंक के पास जाएंगे, जिंक के पास जाने के बाद ये क्या बना लेंगे, जिंक क्लोराइड। अब क्योंकि यहाँ से एक वैलेंसी खाली हो रही है, एक यहाँ की वैलेंसी खाली हो रही है, जब दो वैलेंसी खाली होती है तो इसके नतीजे में बीच में एक बॉन्ड आता है, तो ये क्या बन जाता है, अगेन।
इथीन बन जाता है। आ, हमारे पास देन है reduction, reduction of ethyne. Ethyne के रिडक्शन के नतीजे बना रहे होते हैं। तो इथाइन के रिडक्शन के नतीजे में कैसे होते हैं यहाँ पे समझते हैं कि ये इथाइन है। इथाइन के साथ जब हम हाइड्रोजन को ऐड करते हैं निकल के कैटलिस्ट के प्रेजेंस की मौजूदगी में, तो यहाँ पर क्या होता है कि देखिए इथाइन था, इथाइन में इस तरह से बनाएंगे और यहाँ पर हम एच, एच को शामिल कर रहे हैं। तो जब यहाँ पर आप क्या करेंगे, एच, एच को शामिल करेंगे तो इसमें से एक बॉन्ड क्या हो जाएगा, ख़त्म। एक बॉन्ड ख़त्म हो गया। इस बॉन्ड के ख़त्म होने पर यहाँ पर आ जाएगा एक हाइड्रोजन मजीद, यहाँ पर एक हाइड्रोजन मजीद आ जाएगा और सिंपल ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा अल्कीन, जिसके हम अल्की-, अल्कीन या फिर इथीन यहाँ पे बन जाएगा, जिसको हम बनाने जा रहे थे, ठीक है। नाउ इसकी फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को सेल्फ स्टडी करनी है, इसमें इतनी कोई मुश्किल बातें नहीं होती हैं, आप फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को याद कर लेंगे एमसीक्यूज और शॉर्ट के पॉइंट ऑफ व्यू से। Now we are moving toward the chemical properties of alkene. Chemical properties के अंदर ख़ास बात है जिसको समझना है, uh, वो ये है कि केमिकल प्रॉपर्टीज़ के अंदर कार्बन कार्बन, क्योंकि इसमें डबल बॉन्ड पाया जा रहा है, कार्बन कार्बन डबल बॉन्ड पाए जाने के बिना पर कैरेक्टरिस्टिक्स रिएक्शन जो अल्कीन का होता है इसमें डबल बॉन्ड के बिना पे होता है। डबल बॉन्ड जो होता है इसमें एक स्ट्रॉन्ग सिग्मा बॉन्ड होता है, एक, एक क्या होता है पाई बॉन्ड। ये बात हम जानते हैं, अगर ट्रिपल बॉन्ड है उसमें दो सिग्मा एक पाई पाए जाते हैं। इसमें डबल बॉन्ड है, डबल बॉन्ड का मतलब क्या होगा, इसमें एक सिग्मा और एक पाई बॉन्ड पाए जा रहे हैं। जब हम इसको किसी कंपोनेंट ए और बी से रिएक्शन करवाते हैं तो ए कहाँ आ जाता है कि ए आकर पहले वाले कार्बन पर लग जाता है और बी आकर सेकंड वाले कार्बन पर लग जाता है। इस रिएक्शन के अंदर पाई बॉन्ड टूट गया है। पाई बॉन्ड टूटा कैसे है, क्योंकि single bond, all single bonds are sigma bond. तो यहाँ पर क्योंकि पाई बॉन्ड का मतलब, डबल बॉन्ड का मतलब क्या था, एक इसमें कौन सा बॉन्ड है सिग्मा है, एक कौन सा बॉन्ड है पाई है। अब पहले जो बॉन्ड टूटता है हमेशा कौन सा टूटता है, वो कौन सा टूटता है बेटा, पाई बॉन्ड टूटता है। अब जब पाई बॉन्ड टूट गया तो दो स्ट्रॉन्ग यहाँ पे सिग्मा बॉन्ड्स फॉर्म होते हैं। इस रिलेशन में दो मॉलिक्यूल आकर एक नए मॉलिक्यूल को जनरेट करते हैं। इसको हम एडिशन रिएक्शन के नाम से जान रहे होते हैं। एडिशन रिएक्शन कौन देता है, एडिशन रिएक्शन देते हैं unsaturated hydrocarbon like alkane and alkyne. अब यहाँ पर इसमें एडिशन रिएक्शन कौन-कौन से होंगे, तो यहाँ पे एक एक करके बता रहे हैं कि एडिशन ऑफ हम यहाँ पे हाइड्रोजन करेंगे, एडिशन ऑफ हेलोजन करेंगे, एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड करते हैं, एडिशन ऑफ सल्फ्यूरिक एसिड करते हैं, एडिशन ऑफ इसमें हाइपोहैलस एसिड करते हैं और एडिशन ऑफ से वाटर कर रहे होंगे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल हम यहाँ पे एडिशन ऑफ हाइड्रोजन के हवाले से बात करेंगे। एडिशन ऑफ हाइड्रोजन कहा जाए या फिर इसको एडिशन ऑफ, आ, इसको हाइड्रोजिनेशन कहा जाए। तो अब सिंपल सी बात है कि अब यहाँ पर सी एच टू।
C H two double bond C H two plus यहाँ पर हम एच, एच टू को ऐड करने जा रहे हैं। तो सिंपल यहाँ से एक पाई बॉन्ड टूटेगा, पाई बॉन्ड टूटने पर ये कार्बन के साथ एक एच लगा हुआ है, मजीद एक एच लगा हुआ है। अब यहाँ पे एक बॉन्ड है, फिर यहाँ पे एक एच लगा हुआ है, एक यहाँ पे एच लगा हुआ है। बॉन्ड टूट गया, यहाँ से वैलेंसी खाली, यहाँ पे वैलेंसी खाली है, तो एक एच यहाँ पे कार्बन के पास लगने जा रहा है और दूसरा एच इस कार्बन के पास लगने जा रहा है। तो यहाँ पे सिंपल क्या हो जाएगा, C H three C H three, जो क्या बन जाता है, इथेन बन जाता है। तो मतलब केमिकल रिएक्शंस क्या हैं, आपने इथेन से इथीन बनाया था, अब यहाँ पे इथीन से वापसी क्या बना सकते हैं, इथेन को प्रिपेयर कर सकते हैं। तो यहाँ पर एक जो इंपॉर्टेंट पैराग्राफ है स्टडी करने वाला कि ethene react readily and completely with hydrogen at low temperature and pressure in the presence of metal catalyst such as nickel, platinum and palladium. For maximum catalyst effect, the metal is usually obtained in finely divided state. This achieved for platinum and palladium by reducing the metal oxide with hydrogen. अगर हम चाहते हैं कि यहाँ पर, अ, रिएक्शन फास्ट करवा दे तो उसको हम फाइनली डिवाइडेड पार्टिकल के तौर पर इस्तेमाल कर रहे होते हैं। नेक्स्ट पैरा में क्या बात आती है, as specially active form of Raney nickel paper from a nickel aluminium alloy, sodium hydroxide is added to dissolve the aluminium and nickel remain as black और nickel catalyst can be prepare by reducing metal salt with the hydrogen oxide. मतलब हाइड्रोजनेशन करवाते हुए आपने एक नई चीज़ यहाँ पे शामिल देखी होगी, रेनी निकल कहते हैं। रेनी निकल कैसे बनता है, यहाँ पे निकल एल्यूमिनियम अलॉय से बनता है। एमसीक्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बात है ये। नेक्स्ट हम यहाँ पे देखने जा रहे हैं हेलोजिनेशन। अ, इसमें हम शामिल क्या करवाने जा रहे हैं, एडिशन ऑफ हेलोजीन को शामिल करवाने जा रहे हैं। तो एडिशन ऑफ हेलोजीन की जब बात करते हैं तो इसमें ethene add one molecule of halogen and form one two, uh, di halo. अब यहाँ पे क्योंकि दो क्लोरीन ऐड कर रहे हैं तो क्लोरीन कैसे ऐड हो रहे हैं कि लाइक दिस, यहाँ पर एक सी एच टू के साथ सी एच टू मौजूद है। अब यहाँ पे सी एल टू को ऐड करवा रहे हैं तो अगेन यहाँ पे सी एच टू और यहाँ पे सी एच टू है, इसमें एक बॉन्ड खाली, एक बॉन्ड खाली है, यहाँ पे एक क्लोरीन आ गया, यहाँ पे क्लोरीन आ गया। जब इसकी हम नंबरिंग करते हैं तो नंबरिंग करते हैं क्या होगा, वन कार्बन टू कार्बन, तो ये हो जाएगा one two dichloro ethane. Furthermore यहाँ पर रिएक्टिविटी ऑर्डर की अगर हम बात करते हैं तो हेलोजन के अंदर तो क्लोरीन की रिएक्टिविटी सबसे ज़्यादा है, फिर ब्रोमीन की, फिर आयोडीन की है। क्लोरीन ब्रोमीन को रूम टेम्परेचर पे ऐड किया जा सकता है और यहाँ पर आयोडीन को ऐड करवाने के लिए जैसे यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, रूम टेम्परेचर, और यहाँ पर क्या है रूम टेम्परेचर, बट आयोडीन के लिए क्या आ जाता है इथेनॉल। तो इसको आपने याद करना है, आयोडीन के रिएक्शन के एडिशन एथेनॉल की मौजूदगी में ही हो रही होती है। नेक्स्ट हम बेटा यहाँ पे देखने जा रहे हैं एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड के हवाले से। हाइड्रोजन हैलाइड का मतलब कि H C L, H B R, H I के बारे में यहाँ पे बात कही जा रही है। तो एडिशन ऑफ हाइड्रोजन हैलाइड है सिंपल। यहाँ पर ऐसा होता है कि, अ, हाइड्रोजन हैलाइड के अंदर कि जब हम बॉन्ड को ब्रेक करते हैं तो बॉन्ड को ब्रेक करते हैं एक एच यहाँ पर आकर ऐड हो जाता है और यहाँ पर आकर एक सी एल ऐड हो जाता है, तो क्या बन जाता है C H three C H two C L, तो ये क्लोरोमीथेन के नाम से जाना जाता है। Addition of H two S O four, अब हम इसमें H two S O four के एडिशन करने जा रहे हैं तो H two S O four के एडिशन कैसे होगी इसके अंदर कि इसमें मौजूद जो यहाँ पे बॉन्ड टूटता है तो बॉन्ड टूटने पर एच वाला पार्ट यहाँ पे लग जाता है और जो बाकी का रिमेनिंग हिस्सा है वो कहाँ पर आ जाता है, बाकी का रिमेनिंग हिस्सा इस कार्बन पर लग जाता है। तो इस तरह से यहाँ पे क्या बन जाता है, इथाइल हाइड्रोजन सल्फेट बन जाता है।
सर क्या इथाइल हाइड्रोजन सल्फेट बन जाता है। ये रिएक्शन इसलिए ज़रूरी है कि इथाइल हाइड्रोजन सल्फेट को जब बॉईल करते हैं तो आगे चलकर मजीद क्या बन जाता है, इथाइल अल्कोहल में कन्वर्ट होता है। ये इथाइल हमारे पास हाइड्रोजन सल्फेट था, इसके साथ हमने क्या किया, इसको बॉईल कर दिया। तो बॉईल करने पर इससे क्या हो गया, एच और यहाँ से आ, यहाँ से आकर क्या हो गया, एस ओ थ्री एच था, हमें एच टू चाहिए तो एक एच यहाँ पे शामिल होता है, तो ये बन जाता है एच टू एस ओ फोर और बिहाइंड यहाँ पे क्या बच जाता है, एथेनॉल बच जाता है। अब लास्ट हमारे पास सेकंड लास्ट है, इसमें एडिशन ऑफ हाइपोहेलस एसिड है। तो हाइपोहेलस एसिड क्या होता है, इसके बारे में आपने सीखा था क्लोरीन के चैप्टर के अंदर कि जब वाटर में हम शामिल करवाते हैं क्लोरीन को, उसमें H C L, H O C L बनता है। एच ओ सी एल क्या होता है, हाइपोहेलस एसिड होता है। लाइक दिस यहाँ पे आपको रिएक्शन के अंदर बात कही जा रही है कि एच ओ एक्स है। एच ओ एक्स का मतलब क्या होता है, लाइक दिस यहाँ पर आ, सबसे पहले तो दिखाया जा रहा है कि हाइपोहेलस एसिड बनता है कैसे। तो इसमें देखिए इस क्लोरीन के साथ जब वाटर को ट्रीट करते हैं तो एच सी एल बना और साथ में क्या बन गया, एच ओ सी एल बन गया। तो एच सी एल क्या था, हाइड्रोक्लोरिक एसिड, एच ओ सी एल क्या हाइपोहेलस एसिड। अब जब C H two C H O hypohalous acid को रिएक्शन करवाते हैं, देखें दो रिएक्शन बताए जा रहे हैं कि एक तो यहाँ पर ऐसे है C H two double bond C H two, इसके साथ हम ऐड करवा देते हैं एच ओ सी एल को, तो यहाँ पे एच ओ इस ग्रुप में आगे लगता है और सी एल आगे यहाँ पर लगता है, तो बन जाता है C H two single bond C H two और यहाँ पे लग जाता है आगे ओ एच और यहाँ पे क्या लग जाता है, सी एल लग जाता है। तो उसका नाम क्या बन जाता है, इसका नाम होता है क्लोरो इथानॉल, क्लोरो इथानॉल। अगर हम इसके दूसरी प्रोडक्ट का रिएक्शन यहाँ पे चेक करें कि अगर एच सी एल को ऐड करवाएं तो क्या होता है, तो यहाँ पे C H two double bond C H two के साथ हम यहाँ पे एच सी एल को ऐड करवा लेते हैं। तो एच सी एल क्या होगा, एच इसका जाकर यहाँ पर लगेगा और सी एल आकर यहाँ पर लगेगा। इसके बिना पर क्या होगा, इसके बिना पर यहाँ पर आकर बन जाएगा C H three C H two और साथ में सी एल। तो नाम क्या होगा इसका, क्लोरो इथेन इसका नाम बन जाएगा। आ, ये रिएक्शन कंप्लीट होता है। देन इसके बाद आता है ऑक्सीडेशन रिएक्शन। ऑक्सीडेशन रिएक्शन को हम परफॉर्म कैसे करते हैं, ऑक्सीडेशन रिएक्शन के अंदर हम इसमें रिएक्शन विद कैमेनोफोर, कैमेनोफोर याद रखिएगा यहाँ पर कैसे काम कर रहा है। कैमेनोफोर यहाँ पर एज आ कैमेनोफोर एज आ यहाँ पर क्या ऑक्सीडाइजिंग एजेंट के तौर पे काम करता है। ऑक्सीडाइजिंग एजेंट का मतलब क्या होता है, इसमें ऑक्सीजन को ऐड करवाने का काम कैमेनोफोर का ही होता है। अब कैमेनोफोर कैसे ऐड करवा रहा है, देखें C H two double bond C H two और साथ में क्या है इसके एच ओ एच प्लस इसमें हमने क्या लिया होता है एटॉमिक ऑक्सीजन। अब ये ऑक्सीजन करता है क्या, ये ऑक्सीजन सबसे पहले तो इसके बॉन्ड को ब्रेक करके ओ एच की फॉर्मेशन करवाता है, दो ओ एच बन जाएंगे। अब जब दो ओ एच बनते हैं तो यहाँ पर C H two single bond C H two, यहाँ से इसका एक बॉन्ड टूटता है, यहाँ से इसका एक बॉन्ड टूटता है, एक पोजीशन पे यहाँ पे ओ एच लग जाता है, एक पोजीशन पर यहाँ पर ओ एच लग जाता है। अब जब दो पोजीशन पर ओ एच के ग्रुप लग गए तो यहाँ पे नाम कैसे देते हैं, ये हो गया कार्बन नंबर वन, ये हो गया कार्बन नंबर टू, तो वन टू वन टू इसमें हो गया इथेन डायोल, वन टू इथेन डायोल कहते हैं, या फिर इसका दूसरा कॉमन नेम क्या होता है, इसको कहते हैं ethylene glycol. Now, now next section हम यहाँ पे देखने जा रहे हैं formation of mustard gas. Mustard gas की फॉर्मेशन किस तरह से होती है, तो अब यहाँ पर देखें तो uh, हमारे सामने अल्कीन्स मौजूद हैं। अल्कीन के साथ S two C L two को शामिल करते हैं। S two C L two क्या होता है, ये सल्फर डाइक्लोराइड होता है। सल्फर डाइक्लोराइड करता है क्या है, एक जगह पे सल्फर क्योंकि दो हैं तो सल्फर एक सल्फर और बाकी के दो क्लोरीन इस अल्कीन के पार्ट के साथ ऐड हो जाते हैं और यहाँ पे एक ऐसा बाहर निकल जाता है। तो ये क्योंकि अल्फा, ये क्योंकि यहाँ पर मौजूद क्या है, ये अल्फ़ा हो गया और ये क्या हो गया, बीटा हो गया, और ये वाला अल्फ़ा हो गया और ये क्या हो गया, बीटा हो गया। तो बीटा पोजीशन पे दो क्लोरीन है, बीटा बीटा डाइक्लोरो डाई इथाइल, इसको सल्फेट या फिर मस्टर्ड गैस के नाम से जान रहे होते हैं। Formation of polythene, formation of polythene किस तरह टेक प्लेस करता है? फॉर्मेशन ऑफ पॉलीथीन के अंदर इथीन जो है पॉलीमराइज होता है 200 डिग्री सेल्सियस के ऊपर। इथीन है, ये आपने पढ़ा था पॉलीमराइजेशन के अंदर, याद करें चैप्टर नंबर 6 के अंदर आपने पॉलीमराइजेशन के अंदर पढ़ा। अगेन यहाँ पे इसकी केमिकल प्रॉपर्टी से बात रिपीट हो रही है। इथीन को हम लेंगे, इथीन जैसे एन है, एन का मतलब इसके बहुत ज़्यादा मॉलिक्यूल से बल्क में लिया हमने, और जब रिएक्शन करवाते हैं तो उसमें पॉलीथीन की फॉर्मेशन होती है। कंडीशन को आपने क्या कर लेना है, रिमाइंडर रखना है, याद कर लेना है। Now we are moving toward the chemistry of ethyne. Chemistry of ethyne, ethyne को हम कॉमनली एसिटाइलिन के नाम से भी जान रहे होते हैं। इथाइन कहा जाए जिसको एसिटाइलिन कहा जाए। अब फर्स्ट मेंबर है अल्काइन फैमिली का, जिसका general formula C N H two N होता है। अब इसमें सिंपल सैचुरेटेड कंपाउंड्स पाए जाते हैं, ट्रिपल बॉन्ड पाया जाएगा लाइक दिस, इसका जनरल फार्मूला है। इसमें ऑयल एंड गैस के अंदर मौजूद होता है। स्ट्रक्चर के हवाले से अगर मैं बात आपको समझाना चाहूँ, अगर हम इथाइन के स्ट्रक्चर के हवाले से बात करें कि इथाइन का स्ट्रक्चर कैसे होता है, तो अब हम यहाँ पे इथाइन के हवाले से बात कर लेते हैं। इथाइन जो होता है इसके अंदर आप देखें तो इसमें मौजूद इसका formula H C triple bond C और ये क्या मौजूद है, एच मौजूद है। अब इसमें होता ही क्या है कि इथाइन के अंदर सी सिक्स क्योंकि पाया जाता है, तो सी सिक्स होने के बिना पर यहाँ पर इसकी ग्राउंड स्टेट और एक्साइटेड स्टेट की बात कर लेते हैं कि ग्राउंड स्टेट के ऊपर क्या होता है और एक्साइटेड स्टेट के ऊपर क्या बन रहा होता है। तो अब यहाँ पर देखा जाए तो ग्राउंड स्टेट एक्साइटेड स्टेट के अंदर, ग्राउंड स्टेट के अंदर आता है one S two, two S two, two P two. अब यहाँ पे क्या आता है, one S two, two S, two P X, two P Y and two P Z, one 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 one. Now इसमें इलेक्ट्रॉन जब हम पुट करते हैं तो क्या देखने आते हैं कि कार्बन के साथ एक कार्बन अटैच है और इसके साथ एक हाइड्रोजन अटैच है। तो इसमें हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल दो हो गए, एक हो गया एस और साथ में क्या मौजूद है पी, दो हाइब्रिडाइज ऑर्बिटल हैं। शेप इसकी क्या बन रही है, इसकी शेप बन रही है लीनियर, लीनियर शेप है। और बॉन्ड एंगल अगर हम निकालें तो बॉन्ड एंगल इसका बहुत कितना बनता है, 180 का बनता है। और ये भी अगेन कैसे होते हैं, ये होते हैं अगेन डायामैग्नेटिक।
ये अगेन क्या होता है, डायमैग्नेटिक होते हैं। अगर इनके आप शेप को ड्रॉ करना चाहें तो इनकी शेप कुछ यूँ बनती है और इस तरह से आप इसके पाई ऑर्बिटल्स को शो कर देंगे। इसके पाई ऑर्बिटल से, लाइक दिस, इससे ये कनेक्टेड होते हैं आपस में। तो हमारे पास यहाँ पर अगर सिग्मा पाई बॉन्ड काउंट किया जाए तो ये जो ये क्या था, लेट सपोज पी एक्स, पी जेड, और ये क्या है इसका पी जेड, ये इसका क्या है पी जेड, और ये इसका क्या है पी जेड, ये इसका पी वाई, ये इसका है पी वाई, ये इसका पी वाई और ये इसका क्या है पी वाई। तो इसमें अगर सिंगल और डबल बॉन्ड को काउंट किया जाए तो सिंगल डबल बॉन्ड को काउंट किया जाए तो उसमें सिग्मा बॉन्ड पाई बॉन्ड कितने होते हैं, तो वन टू थ्री फोर इसमें पाए जाते हैं सिग्मा, और इसके अंदर वन क्या पाया जाता है पाई। ये इस तरह से हो गया। तो यहाँ पे स्ट्रक्चर के टॉपिक आगे मुकम्मल तौर पे कंप्लीट होता है। नेक्स्ट हम यहाँ पे देखने जा रहे हैं प्रिपरेशन ऑफ इथाइन के हवाले से कि इथाइन को किस तरह प्रिपेयर करते हैं। इससे कोई, अ, वन एंड टू मेथड है प्रिपरेशन के अंदर, आसान मेथड है, इसको हम एक एक करके लुक आफ्टर करते हैं। अ, सबसे पहले फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम इसको कैल्शियम कार्बाइड से बनाते हैं। सवाल ये होता है कि कैल्शियम कार्बाइड है क्या? तो कैल्शियम कार्बाइड का मतलब ये होता है कि हम कैल्शियम के साथ यहाँ पर इस तरह से कार्बन को लिख सकते हैं, ठीक है। अब इसमें हम शामिल क्या करवाने जा रहे हैं, इसमें हम शामिल करवाते हैं वाटर को, हाइड्रोलाइसिस कैल्शियम कार्बाइड। तो इसके नतीजे में ये होता है क्या कि यहाँ से ओ एच का ग्रुप जो है यहाँ पर जाएगा और एच का ग्रुप जो है यहाँ पर जाएगा। क्या बन जाएगा, यहाँ पर बनेगा एच, एच के साथ क्या आएगा सी, ट्रिपल बॉन्ड सी, और देन क्या जाएगा एच आ जाएगा, और प्लस पीछे क्या बचेगा सी ए ओ एच टू बचेगा। तो ये ऊपर हमने क्या फॉर्म कर लिया, हमने यहाँ पर इथाइन की फॉर्मेशन कर ली। तो नाउ यहाँ पर जो बना है कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बना है, आ, ये बन गया हमारे साथ, आ, कैल्शियम हाइड्रोक्साइड। और मेन जिसे प्रोडक्ट हमें चाहिए थी उसका नाम क्या है, इथाइन का होता है। सेकेंडली हम यहाँ पे इसको प्रिपेयर करते हैं डाइब्रोमो इथेन से, कि डाइब्रोमो इथेन से कैसे प्रिपेयर किया जा सकता है कि डाइब्रोमो इथेन जिसका फॉर्मूला बनता है कि कार्बन के साथ आप सबसे पहले एक कार्बन ड्रॉ करते हैं, कार्बन देन कार्बन, और इसमें आपने दो पोजीशन पे ब्रोमीन लगानी है। एक ब्रोमीन मैंने यहाँ पे एडजस्ट कर दिया, यहाँ पे मैंने एडजस्ट कर दिया है, तो कार्बन की दो वैलेंसी खाली है, यहाँ पे सी एच टू और यहाँ पर बन जाएगा सी एच टू। अब आपने करना है कि यहाँ पर अगेन के ओ एच का इस्तेमाल करना है। तो के ओ एच का काम क्या होता है, इसका काम होता है डीहाइड्रोहेलोजिनेशन करवाना। डीहाइड्रोहेलोजिनेशन कैसे करवाएगा कि यहाँ पर मौजूद के का काम होता है ब्रोमीन को रिमूव करना और ओ एच का काम क्या होता है एच को रिमूव करना। तो यहाँ से एक एच रिमूव होगा और एक यहाँ से एच रिमूव होगा, पीछे क्या बच जाएगा एच, यहाँ पे बचेगा सी, बनेंगे ट्रिपल बॉन्ड्स, और फिर यहाँ पे क्या बन जाएगा एच बन जाएगा। तो इसका नाम क्या बन गया, इसका नाम बन गया इथाइन।
तो ये दो ही मेथड थे इसके प्रेपर के और जो काफ़ी आसान से, और देन इसमें फिजिकल प्रॉपर्टीज़ है, तो बच्चों ये तो आपके पढ़ने की चीज़ है। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ हम इसमें नेक्स्ट मूव करने जा रहे हैं केमिकल प्रॉपर्टीज़ के हवाले से कि केमिकल प्रॉपर्टीज़ कौन सी होती है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल क्योंकि ये भी एक अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है जिसमें ट्रिपल बॉन्ड पाए जाते हैं, तो ट्रिपल बॉन्ड की प्रेजेंस की बिना पर एडिशन रिएक्शन देना आसान हो जाता है। तो सबसे पहले पहले हम इसमें हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन को परफॉर्म करते हैं। तो हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन के अंदर जाने से पहले एक बात याद रहे कि हाइड्रोजिनेशन रिएक्शन के नतीजे में हम हाइड्रोजन को जो ऐड कर रहे हैं सबसे पहले अल्कीन से क्या बनेगा, ये हमारे पास मौजूद है H C triple bond H है, इसमें हमने क्या किया एच टू को ऐड करवा दिया। एच टू को ऐड करवाने पर एक पहला पहला पाई, पाई बॉन्ड टूटता है और ये बन जाता है H two C double bond C H two. Furthermore आप इसकी जब हाइड्रोजिनेशन करवाते हैं तो इसके नतीजे में बनता है H three C single bond C H three. तो जो याद रखने वाली चीज़ है वो ये है कि ये जो मौजूद था अनसैचुरेटेड था, अनसैचुरेटेड। अब जो इसने अल्कीन्स बना लिया, अल्केन भी क्या, अल्कीन भी क्या अनसैचुरेटेड है। अब जब तक ये रिएक्शन करता रहेगा तब तक ये अनसैचुरेटेड से मुकम्मल तौर पे सैचुरेटेड ना हो जाए। तो यहाँ पे मुकम्मल तौर पर क्या हो गया, अब ये सैचुरेटेड हो गया। तो एडिशन रिएक्शन समझ में आती है। नेक्स्ट हमारे पास है addition of halogen. Like addition के यहाँ पर हम हेलोजिनेशन का रिएक्शन परफॉर्म करवाते हैं। अब देखिए, अब यहाँ पर पहले पहले क्या हो रहा है, ये हमारे पास है इथाइन। इथाइन के साथ जब हम क्लोरीन को ऐड करवाएंगे तो पहले क्या बनेगा, इसमें अनसैचुरेटेड अल्कीन्स बनेंगे। अल्कीन बनेंगे, अल्कीन के एक बॉन्ड टूटा और उसमें दो वैलेंसेस ओपन हुई तो उसमें एक एक क्लोरीन ऐड हो गया। फर्दर मोर क्योंकि अभी तक ये अनसैचुरेटेड है तो इसमें क्या होगा, एक मजीद क्लोरीन का एटम इसमें शामिल करवाएंगे। तो यहाँ पे इसका नाम फिर क्या बन जाता है, ये कार्बन नंबर हो गया वन, ये कार्बन नंबर हो गया टू, तो वन वन टू टू। अब वन वन टू टू है, इसके आगे क्या लगाते हैं tetra, one one two two tetra, one two three four. अब यहाँ पे क्या लगा chlorine, one one two two tetra chloro, कितने कार्बन, दो कार्बन है तो उसे लगाते हैं ethane, one one two two tetra chloro ethane की फॉर्मेशन हो जाती है। अब फर्दर मोर यहाँ पे कहा जा रहा है कि अगर हमने आयोडीन को ऐड करना है, ये बात हमने पहले भी डिस्कस किया है कि जब हमें क्लोरीनेशन करवाना हो या ब्रोमिनेशन करवाना हो तो एट रूम टेम्परेचर पे वो रिएक्शन कर लेते हैं, बट यहाँ पे जब हमें आयोडीन को ऐड करना होता है तो आयोडीन के लिए हम यहाँ पे ऐड क्या करते हैं, एथेनॉल को एज ए इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि आयोडीन की अगर हम हेलोजिनेशन की बात करें तो जो रिएक्टिविटी का ऑर्डर बनता है वो C L two, B R two और देन किसका बनता है, आई टू का बनता है। तो आई टू सबसे स्लो रिएक्शन देता है, दैट्स वाई यहाँ पे हम कैटलिस्ट एथेनॉल का इस्तेमाल कर रहे होते हैं। फर्दर मोर हमारे पास है addition of hydrogen halide. Hydrogen halide के अंदर क्या होता है, H C L, H B R, H I की एडिशन कर रहे होंगे। आ, सबसे पहले ओवरऑल देखें हुआ क्या है कि C H triple bond C H के साथ जब एच बी आर को ऐड करेंगे तो एच बी आर जब ऐड होगा इसके नतीजे में क्या होगा, यहाँ पर सी एच डबल बॉन्ड और यहाँ पर आएगा सी एच, यहाँ पर अब क्योंकि एच बी आर, एच यहाँ पर ऐड होगा और बी आर इस दूसरे कार्बन पर ऐड हो जाएगा, तो ये बन जाएगा सी एच टू और यहाँ पे बन जाएगा बी आर। तो प्रीवियसली हमने एक बात सीखी थी कि जब सी एच टू के साथ डबल बॉन्ड पे सी एच हो और साथ में कोई एक नया एलिमेंट लग जाए, तो ओ एच लग जाएगा, तो ये अब विनाइल, ये मेन स्ट्रक्चर क्या है, विनाइल का है। जो इतना हिस्सा इसे क्या कहते हैं, विनाइल कहते हैं। विनाइल के साथ ब्रोमीन लगे तो उसको क्या कहते हैं, vinyl bromide. Further more vinyl bromide को हम मजीद क्या करवाते हैं, एच बी आर से ट्रीट करते हैं। तो अगेन यहाँ पर क्या होने जा रहा है, अब एच बी आर से जब ट्रीट करेंगे तो अब देखें इसमें ये होगा कि एच जो होगा अगेन कहाँ पर आएगा, एच आएगा अब यहाँ इस कार्बन के पास और बी आर इस कार्बन के पास जाएगा। अब ये क्या रिएक्शन देगा हमें, ये रिएक्शन देगा C H two single bond C H two, यहाँ पे एक ब्रोमीन लग गया और यहाँ पर क्या आ गया, एक ब्रोमीन लग गया। तो मुकम्मल तौर पे क्या हो गया, ये सैचुरेटेड हो गया। तो एडिशन रिएक्शन के बाद हम नेक्स्ट यहाँ पे मूव करते हैं addition of H C N, hydrogen cyanide. तो एडिशन ऑफ हाइड्रोजन साइनाइड की अगर हम बात करें तो इसमें अगेन क्या होगा, देखिए सिंपल सी बात है कि जब एक पाई बॉन्ड टूटेगा दो वैलेंसीज ओपन होंगी, अगेन यहाँ पे एक एच ऐड हो गया और देन यहाँ पे एक सी एन ऐड हो गया। तो क्योंकि ये सी एच और ये सी एच मौजूद है तो ये C H two double bond C H के साथ सी एन है, तो उसको क्या कहते हैं, विनाइल साइनाइड के नाम से जानते हैं। एडिशन ऑफ वाटर के परफॉर्मेंस देखते हैं क्या होता है। एडिशन जब हम वाटर करवाते हैं तो सबसे पहले पहले, आ, वाटर किस तरह से ऐड हो रहा है कि like this C H triple bond C H के साथ मैं एच ओ एच को ऐड कर रहा हूँ, तो एच यहाँ पर ऐड होगा, ओ एच यहाँ पर ऐड होगा, तो इसके नतीजे बन जाएगा C H two double bond C H and O H. तो इसका नाम बच्चे जान गए, इसका नाम होगा विनाइल अल्कोहल। विनाइल अल्कोहल कैसा होता है, इसमें अभी भी अनसैचुरेशन मौजूद है, ये भी अनसैचुरेटेड है, ये भी अनसैचुरेटेड है, तो इसमें रीअरेंजमेंट टेक प्लेस करती है। लाइक दिस यहाँ पर होगा ये कि ये जो रिएक्शन करने के बाद यहाँ पर जो सी एच टू है इसमें से एक एच आके यहाँ पर ऐड होगा, ये हो जाएगा C H three, C H three, और यहाँ पर बचेगा क्योंकि कार्बन, कार्बन के बाद यहाँ पर बच गया एक एच, एच के साथ यहाँ पे डबल बॉन्ड पे ओ आ गया। तो ये क्या कहलाया, ये कहलाया, ये क्योंकि अल्कोहल का पार्ट इतना हिस्सा, तो एल्डिहाइड हो गया, एल्डिहाइड हो गया और साथ में C H C acid, acetic part है, तो क्या बन जाएगा, acid aldehyde. Then addition of water का रिएक्शन यहाँ पे कंप्लीट हो गया। फर्दर मोर कंबशन ऑफ इथाइन है, तो भाई कंबशन के बारे में तो एक बात बच्चे जानते हैं कि कंबशन जब हम करवाते हैं किसी भी कंपाउंड का, ऑर्गेनिक कंपाउंड हो, इथाइन हो, एल्कीन हो, उसमें हम, अ, दो ही प्रोडक्ट ऑब्टेन करते हैं, उसमें हमें मिलता है कार्बन डाइऑक्साइड और इसमें वाटर के मॉलिक्यूल मिल रहे होते हैं। अब इसमें ऑक्सीडेशन रिएक्शन की बात करते हैं, ऑक्सीडेशन ऑफ इथाइन। ऑक्सीडेशन जब हम परफॉर्म करवाते हैं तो इसमें सबसे पहले बनता है फॉर्मिक एसिड। फॉर्मिक एसिड के अलावा जब इसमें मजीद ऑक्सीडेशन चार, जब हम इसे थ्री ऑक्सीजन करवाएं, उसमें दो कंडीशन इसको मेन जो है आपको माइंड में रखनी है कि जब हम कोल्ड वाटर को इस्तेमाल करते हुए ऑक्सीडेशन करवाते हैं तो फॉर्मिक एसिड बनता है, और जब हम यहाँ पे हॉट वाटर का इस्तेमाल करते हैं यहाँ पे ऑक्सैलिक एसिड बनता है। तो ये एमसीक्यूज के पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट बात हो गई है। देन यहाँ पर इसकी सब्सटीट्यूशन रिएक्शन के हवाले से बात आ रही है। नाउ यहाँ पर हम स्टार्ट करने जा रहे हैं इसके सब्सटीट्यूशन रिएक्शन के हवाले से। सब्सटीट्यूशन जो इथाइन में पॉसिबल होती है आ, इसका रीज़न क्या है? देखिए सब्सटीट्यूशन रिएक्शन ना अल्कीन में नहीं होती है, अल्कीन भी हालांकि अनसैचुरेटेड है, अल्काइन भी अनसैचुरेटेड है, बट ये सब्सटीट्यूशन रिएक्शन दे रहे कैसे होता है? आ, इसका रीज़न होता है due to the acidic hydrogen, due to the acidic hydrogen यहाँ पर सब्सटीट्यूशन रिएक्शन टेक प्लेस कर रही होती है। अब देखिए इसका एक रिएक्शन समझते हैं, इसमें जो सब्सटीट्यूशन है वो दो तरीके से होती है। इसमें हम इस्तेमाल करते हैं लाइट मेटल को और इसमें हम इस्तेमाल कर रहे हैं डार्क, हाई, हेवी मेटल को। लाइट मेटल में एग्जांपल हम यहाँ पे मेंशन कर सकते हैं सोडियम, और हैवी मेटल में इस्तेमाल करते हैं सिल्वर एंड कॉपर। तो अब इस रिएक्शन की तरफ मूव करते हैं कि किस तरह से रिएक्शन परफॉर्म होगा। कि हमारे सामने सबसे पहले मौजूद है एक अल्काइन, अल्काइन या एसिटाइलिन है। सोडियम के साथ जब हीट करते हैं तो सबसे पहले पहले एक एच ग्रुप यहाँ से लीव करता है, उसकी जगह सोडियम ले लेता है और बन जाता है सोडियम, मोनोसोडियम एसिटाइलाइड बन जाता है। एज we know that के इसको, अल्काइन को हम क्या कहते हैं, एसिटाइलिन भी कहते हैं। तो इसमें से एक जब N A, H group leave कर गया और इसमें एन ए ग्रुप ऐड हो गया, इसको एसिटाइलाइड भी कहा जा सकता है। फर्दर मोर इसमें एक एच अभी स्टिल मौजूद है। अब इसको निकालने के लिए मजीद एन ए के साथ रिएक्शन करवाएंगे तो दो साइड पे एच लग गए, एन ए लग गया, तो ये क्या कहलाएगा, डाई सोडियम एसिटाइलाइड बन जाएगा। तो अब जो डाई सोडियम एसिटाइलाइड होता है इसको हीट करते हैं जब किसी हम एसिड के साथ, तो अगेन से हमें क्या प्रोवाइड करता है, यहाँ पर आकर again reformation of alkyne take place कर जाती है। रिप्लेसमेंट ऑफ हेवी मेटल की बात की जाए तो जिस एग्जांपल मैंने दी यहाँ पे दो मेटल के इस्तेमाल करते हैं, सिल्वर एंड कॉपर का। तो फर्स्ट ऑफ ऑल यहाँ पे हम सिल्वर की बात करेंगे कि जिस तरह से आपने सोडियम को बेटा ऊपर ऑब्जर्व किया है कि एक पहले हाइड्रोजन रिमूव हो रहा है, एक सिल्वर ऐड हो रहा है, इसी तरह से सेम एज इट इज़ यहाँ से पहले क्या होगा, एक दफ़ा एक एच रिमूव होगा, फिर दूसरे बार दूसरा एच रिमूव होगा, तो यहाँ पे डाई सिल्वर एसिटाइलाइड की फॉर्मेशन या वाइट solid जो कॉमन नेम है प्रिपेयर हो जाता है। सेकेंडली हमारे पास कॉपर क्लोराइड है। कॉपर क्लोराइड के अंदर क्या होता है कि इसमें एसिटाइलिन है, एसिटाइलिन के साथ जब कॉपर क्लोराइड को शामिल करते हैं, एक चीज़ और कि इसके अंदर आपने अमोनिया को एज अ कैटलिस्ट के तौर पर इस्तेमाल किया है तो कॉपर एसिटाइलाइड या फिर रेड solid की फॉर्मेशन होती है। तो इस तरह से तमाम यहाँ पे ऐसे एथाइन के या एसिटाइलिन के टॉपिक्स कंप्लीट होते हैं और इस तरह से हमारे यहाँ पर एलिफेटिक्स कार्बन में सैचुरेटेड और अनसैचुरेटेड सेगमेंट में साथ साथ एंड होता है। नेक्स्ट हम यहाँ पे मूव करने जा रहे हैं बेंजीन की तरफ। तो बेंजीन के अंदर सबसे पहले पहले हम क्या पढ़ेंगे, इसकी प्रिपरेशन को। तो सबसे पहले एक्सट्रैक्शन ऑफ बेंजीन के हवाले से बात कर ली जाए तो एक्सट्रैक्शन ऑफ बेंजीन के हवाले से पॉइंट कहा जाता है कि फ्रॉम पेट्रोलियम, पेट्रोलियम से किस तरह से इसको हम प्रिपेयर कर सकते हैं। तो पेट्रोलियम का मतलब होता है कि लाइक डेट हमने चैप्टर नंबर सिक्स में सीखा था कि पेट्रोलियम से एन हेक्सेन एन हेप्टेन से आ, को पेट्रोल कहते हैं। तो यहाँ पे उनको इस्तेमाल करके हम क्या करवाएंगे, उनमें पहले दो स्टेप में काम करवाएंगे। पहले साइक्लाइजेशन होगी और देन एरोमेटाइजेशन होगी। साइक्लाइजेशन का मतलब क्या होता है, ये हमारे सामने एन हेक्सेन है। एन हेक्सेन का मतलब क्या होता है, सिंगल चेन में अल्केन्स मौजूद हैं और देन जब हम इसमें कुछ कंडीशंस लगाते हैं like six four eighty to five fifty degree Celsius temperature के, और कुछ यहाँ पे पाउंड पर स्क्वायर इंच हमने या फिर ब्रिटिश यूनिट के अंदर प्रेशर को इस्तेमाल किया हुआ है, तो ये साइक्लोहेक्सेन में कन्वर्ट होता है। देन फर्दर मोर साइक्लोहेक्सेन को इसी कंडीशन पर प्लेस करेंगे तो इसमें से फर्दर हाइड्रोजन रिलीव होते हैं और यहाँ से क्या बन जाता है, बेंजीन की फॉर्मेशन हो जाती है।
तो पहला मेथड इंतहाई आसान सा। सेकंड मेथड की तरफ मूव करते हैं from N heptane. N heptane similar है एन हेक्सेन वाले मेथड से ही। इसमें भी पहले क्या हुआ था, इसमें पहले साइक्लाइजेशन हुई थी, फिर एरोमेटाइजेशन हुई थी। यहाँ पर भी सेम हो रहा है कि यहाँ पर हम क्या बनाते हैं, एन हेप्टेन बनाते हैं। एन हेप्टेन को हम इसकी कंडीशन में रखेंगे तो पहले बन जाएगा टॉलिन। टॉलिन के बाद हम यहाँ पे इसकी मजीद हाइड्रोजनेशन जब करवाते हैं उसमें क्या फॉर्मेशन थी, बेंजीन की फॉर्मेशन हो जाती है। नेक्स्ट हमारे पास मौजूद है कोलतार। कोल तार से क्या होता है कि जब इसमें हमने पढ़ा था कि जब हमारे पास हंड्रेड के जी कोल हो तो इसमें से वन टू टू के जी बेंजीन बन सकता है। ये नेचुरली बगैर किसी केमिकल रिएक्शन के नेचर के अंदर बेंजीन को ऑब्टेन करना है तो हम one two two hundred K G coal को बर्न करेंगे उसमें से वन टू टू के जी बेंजीन हमें मिल जाएगा। तो लाइक दिस यहाँ पे एग्जाम्पल भी मेंशन है कि हम क्या करते हैं, बिटुमिनस कोल जो कितना है थाउजेंड के जी है, इसको हीट करेंगे तो यहाँ पे कोल तार के फिफ्टी के जी का बनता है और कोल तार क्योंकि लिक्विड है और लिक्विड की फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन करवाई जाती है तो फ्रैक्शनल डिस्टिलेशन के नतीजे में यहाँ पे पॉइंट फाइव टू वन के जी में क्या बन जाता है, बेंजीन बन जाता है। देन फर्दर मोर एसिटाइलिन से बनाते हैं। एसिटाइलिन को हम पॉलीमराइजेशन के नाम से भी जानते हैं। तो पॉलीमराइजेशन में क्या होता है कि एक एसिटाइलिन को इस तरह लिखा हुआ है, तो अब यहाँ पे बॉन्ड टूटता हुआ दिखा रहे हैं ना कि इसमें से बॉन्ड टूटा तो यहाँ पे सेंटर पे आ गया, दो बॉन्ड यहाँ पे आ गया, अल्टरनेट के बॉन्ड्स होते हैं तो यहाँ पे डबल बॉन्ड स्टिल वैसे ही मौजूद है, इसमें से सिंगल बॉन्ड नीचे आ गया। देन फर्दर मोर यहाँ पे डबल बॉन्ड लगे हुए और इसमें से एक बॉन्ड टूट के यहाँ सेंटर पे आ गया तो सिंगल बॉन्ड्स हो गए। अगेन यहाँ पे डबल बॉन्ड आ गया और डबल बॉन्ड एक सिंगल बॉन्ड टूट के यहाँ पे इसकी बेंजीन की इस तरह की फॉर्मेशन शो कर रहा है। तो ये इस तरह से हमारे पास कोई बेंजीन लाइक फॉर्मेशन नजर आ रही होती है। तो इसको सिंपल रिप्रेजेंटेशन के स्टाइल से चेक किया जाए तो इसमें तीन मोल या तीन मॉलिक्यूल हम यहाँ पे एसिटाइलिन का इस्तेमाल कर रहे हैं और इसके बाद ये कन्वर्ट होके बेंजीन बना लेते हैं। देन थर्ड यहाँ पे हमारे पास फिफ्थ टाइप है बल्कि फिनोल से। फिनोल क्या होता है, फिनोल दरअसल डेरिवेटिव फॉर्म ऑफ बेंजीन है कि फिनोल को हम इस तरह देखते हैं कि बेंजीन के ऊपर जब ओ एच का ग्रुप लगा देते हैं तो वो क्या बन जाता है, फिनोल बन जाता है। फिनोल के साथ हम जब जिंक का रिएक्शन करवाते हैं तो जिंक का काम क्या होता है, ऑक्सीजन को रिमूव करना। जिंक आते हैं ऑक्सीजन को यहाँ से क्या करवा लेता है, रिमूव कर लेता है और इसके नतीजे में यहाँ पर जिंक ऑक्साइड बना लेता है और पीछे लेफ्ट पे जो हाइड्रोजन है उसके अंदर चले जाता है, क्या बन जाता है, बेंजीन बन जाता है। फर्दर सोडियम बेंजोएट है, सोडियम बेंजोएट का फॉर्मूला क्या होता है कि बेंजीन के ऊपर सी डब्ल्यू एन ए लग जाता है। ओ एट का मतलब क्या होता है, सोडियम ओ एट, ओ एट का मतलब सी डब्ल्यू एन ए है, साथ में क्योंकि बेंजीन लग गया है तो क्या कहलाता है, सोडियम बेंजोएट कहलाता है। सोडियम बेंजोएट के साथ एन ओ एच का रिएक्शन करवाते हैं तो यहाँ पे एच क्या करता है, एच इसके अंदर मौजूद चला जाता है और पीछे क्या बच गया, एन ए दो दफ़ा है, एन ए टू हो गया और ये क्या बन गया, N A two C O three बन गया। फिजिकल प्रॉपर्टीज़ को बच्चे खुद इसको स्टडी कर लेंगे। हम यहाँ पे स्ट्रक्चर के हवाले से बात कर रहे हैं। स्ट्रक्चर को हम मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल ट्रीटमेंट के नाम से भी जानते हैं। तो इसमें देखें।
जी, बेंजीन जो है, अ, बेंजीन में सी सिक्स एच सिक्स फार्मूला है, बट इसमें भी तो कार्बन ही है ना, तो कार्बन में क्या होता है, छः इसमें मौजूद होते हैं हाइड्रोजन। तो अगर इसके आप ग्राउंड स्टेट की बात करें और इसके आप एक्साइटेड स्टेट की बात करें तो किस तरह से लिखा जाता है कि ग्राउंड स्टेट पे मौजूद ये हो जाता है one S two, two S two, two P six हो गया। एक्साइटेड स्टेट पे जाते हैं तो हो जाता है one S two, then two S, two P x, two P Y and two P Z. यहाँ पे एक इलेक्ट्रॉन, एक इलेक्ट्रॉन, एक और एक इलेक्ट्रॉन मौजूद होंगे। अब इलेक्ट्रॉन में क्या होगा फर्दर मोर, जब आप एक बेंजीन को पहले एक दफ़ा देख लें तो बेंजीन में इस तरह का स्ट्रक्चर होता है, कार्बन, कार्बन, इस तरह से इसका स्ट्रक्चर मौजूद है कि कार्बन के, अ, साथ मज़ीद कार्बन ज्वाइंट है हमें, तो इनमें हर एक के साथ एक एक हाइड्रोजन मौजूद है, एक एक क्या मौजूद है, हाइड्रोजन मौजूद है। तो अगर ऑब्जर्व किया जाए ना, तो अगर एक ही चीज़ को अगर ऑब्जर्व हम करते हैं लाइक दिस, लाइक दिस, इस वाले कार्बन को, तो क्या समझ में आती है कि कार्बन के साथ यहाँ पर जो कार्बन है इसके साथ टॉप पर हाइड्रोजन है और एक साइड पर कार्बन आ रहा है, एक साइड पर मजीद क्या आ रहा है, कार्बन आ रहा है। तो मतलब एक जो कार्बन बेंजीन का होता है उस पर तीन वैलेंसी पुट होती फिल होती हैं और उसकी चौथी वैलेंसी स्टिल खाली पड़ी होती है। तो यहाँ पे एक कार्बन आ जाएगा, यहाँ पर एक आ जाएगा कार्बन, मजीद यहाँ पे एक हाइड्रोजन आएगा। ये तीनों क्या हो गए, हाइब्रिडाइज्ड हो गए, एक एस हो गया और बाकी एक पी और एक पी कितना हो गया, P two, S P two, total three hybridise orbital हो गए। और एक स्टिल इसमें टू पी जेड खाली पाई बॉन्ड की फॉर्मेशन करने जा रहे हैं। जो डबल बॉन्ड हम देखते हैं वो डबल बॉन्ड कैसे फॉर्म होते हैं, वो पी जेड ऑर्बिटल या पाई बॉन्ड की फॉर्मेशन की बिना पर ही बन रहा होता है। अब इसमें शेप क्या बनती है, इसकी ट्राइगोनल शेप होती है, बॉन्ड एंगल इसका 120 का बनता है और इसके अलावा इसमें डायमैग्नेटिज्म पाई जाती है। डायमैग्नेटिज्म का मतलब मैं आपको प्रीवियसली तीन चार दफ़ा बता चुका हूँ, तो अगेन यहाँ पे रिपीट करने की ज़रूरत इसमें नहीं है। तो अब हम यहाँ पे कैक्यूल के स्ट्रक्चर के हवाले से बात करने जा रहे हैं। कैक्यूल स्ट्रक्चर ऑफ बेंजीन। अब बेंजीन के बारे में जो बात कही गई कि बेंजीन का स्ट्रक्चर कैसा होता है, तो हम ये बात जानते हैं कि बेंजीन को इस तरह से लिख रहे होते हैं, अल्टरनेट बॉन्ड्स से बना रहे होते हैं, क्योंकि ये बॉन्ड अपनी पोजीशन क्या करते हैं, चेंज कर रहे होते हैं। ठीक है, तो डी लोकलाइजेशन, इसको हम किस नाम से जानते हैं, इसको कहते हैं डी लोकलाइज्ड पाई इलेक्ट्रॉन। इसी चीज़ की मूवमेंट का नाम क्या है, इस चीज़ का स्टडी का नाम क्या है, इसको हम क्या कैक्यूल के स्ट्रक्चर के नाम से जान रहे होते हैं। और सिंपल इसमें जो कैक्यूल के स्ट्रक्चर के अंदर ख़ास बात होती है, इसमें टोटल हमें टू रेजोनेंस स्ट्रक्चर देखने में मिलता है। रेजोनेंस क्या होता है, shifting of shifting of bond.
कुछ सवालात गिवन हैं बेंजीन के हवाले से कि मॉलिक्यूलर ऑर्बिटल ट्रीटमेंट क्या होती है, इसमें टेस्ट कौन से होते हैं, कैलकुलर स्ट्रक्चर के बारे में क्या होता है, नाइट्रेशन बेंजीन में किस तरह परफॉर्म की जा रही होती है। नाउ फर्दर हमारे पास यहाँ पे एटॉमिक ऑर्बिटल ट्रीटमेंट मौजूद है। इसमें देखा जाए तो ये जो मौजूद है सारे के सारे पी जेड है, हर एक कार्बन का क्या मौजूद है इसके अंदर पी जेड खाली पड़ा हुआ है। तो ये पी जेड आपस में बॉन्ड का लिंक बना रहे हैं और मॉडर्न रिप्रेजेंटेशन ऑफ बेंजीन के बारे में जानते हैं। नाउ अब हम यहाँ पे नेक्स्ट जो पार्ट इसका कवर करने जा रहे हैं वो है electrophilic substitution reaction. Electrophilic substitution reaction का मतलब क्या होता है? सबसे पहले ओवरऑल हम इलेक्ट्रोफाइल का मतलब समझते हैं कि यहाँ पर अगर लिखा जाए इलेक्ट्रोफाइल या इलेक्ट्रोफिलिक, तो इलेक्ट्रो का मतलब होता है नेगेटिव चार्ज और फिलिक का मतलब होता है लविंग। तो अब negative charge loving it's mean that खुद इटसेल्फ पर चार्ज क्या होना चाहिए, पॉजिटिव का चार्ज होना चाहिए, उसको हम ई प्लस से रिप्रेजेंट करवा रहे होते हैं। तो अब जो इलेक्ट्रोफाइल बेंजीन पर आकर अटैक करता है तो बेंजीन के जो वहाँ पे पाई इलेक्ट्रॉन्स मौजूद होते हैं, तो पाई इलेक्ट्रॉन पे क्योंकि नेगेटिव चार्ज होता है और ये इलेक्ट्रोफाइल पॉजिटिव चार्ज कंटेन करता है, तो आगे पाई इलेक्ट्रॉन्स पर अटैक कर रहा होता है। इलेक्ट्रोफाइल की यहाँ पे जो हम एग्जाम्पल्स कवर करने जा रहे होंगे उसमें सबसे पहले हम करवाएंगे हैलोजिनेशन, देन हम इसमें ऐड करेंगे नाइट्रेशन, नाइट्रेशन के बाद हम इसमें ऐड करेंगे सल्फोनेशन, सल्फोनेशन के बाद हम इसमें करेंगे Friedel Craft acylation and then last इसका फ्रेडल क्राफ्ट अल्काइलेशन। तो सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे यहाँ पर फ्रीडल क्राफ्ट हैलोजिनेशन से, या फिर फ्रीडल क्राफ्ट सिंपल इसमें स्टार्ट करेंगे हैलोजिनेशन से। तो सबसे पहले मैं हेडिंग लगाता हूँ यहाँ पे electrophilic substitution reaction. Electrophilic substitution reaction के अंदर हम यहाँ पे जो सबसे पहले कवर करने जा रहे हैं वो है हैलोजिनेशन। हैलोजिनेशन के अंदर सबसे पहले पहले हम क्या करेंगे, जनरल इक्वेशन लिखेंगे।
जनरल इक्वेशन के बाद हम यहाँ पर क्या करेंगे, देखिए जनरल इक्वेशन में क्या होता है कि जब, अ, यहाँ पर अल-, अ, क्योंकि बेंजीन पढ़ रहे हैं तो बेंजीन में हम यहाँ पे, अ, हेलोजिनेशन इस तरह परफॉर्म करवाते हैं कि बेंजीन के साथ जब हम क्लोरीन को लेट सपोज ऐड कर रहे हैं तो यहाँ पर हम कैटलिस्ट का इस्तेमाल करते हैं A L C L three का। तो इसके नतीजे में बेंजीन में क्या होता है, बेंजीन पर आकर एक, क्योंकि इस पर एक क्लोरीन का क्लोरो ग्रुप लगता है और साथ में एक यहाँ से एच सी एल रिलीज़ हो जाता है। तो जो फॉर्मेशन ऑफ प्रोडक्ट यहाँ पे देखने में आई है, प्रोडक्ट का नाम क्या होगा, प्रोडक्ट का नाम यहाँ पर होगा क्लोरोबेंजीन। ठीक है, नाउ अब मैं करवाऊंगा इसका mechanism of reaction. Mechanism of reaction के अंदर बेटा सबसे पहले जो सब हेडिंग यहाँ पर बनती है, अ, मैकेनिज्म ऑफ रिएक्शन के अंदर सबसे पहले पहले जो हेडिंग बनेगी वो होगी, अ, फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। इलेक्ट्रोफाइल किस तरह से बनता है, अब मुझे यहाँ पर क्लोरीन को बेंजीन के साथ ऐड करना है, मीन्स दैट क्लोरीन क्या होगा यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल होगा और बेंजीन यहाँ पर क्या इसके ऊपर अटैक करने जा रहे हैं। अब देखें होता है कुछ इस तरतीब में है कि सी एल को मैं इस तरतीब में लिख सकता हूँ, साथ में ये A L C L three के साथ मिलता है तो A L C L three के साथ A L C L four बन जाता है और यहाँ पर एक क्लोरीन लीव आउट हो जाता है। A L C L four के बिना पर ये हो जाता है यहाँ पर मौजूद नेगेटिव का और सी एल यहाँ पे क्या हो जाता है पॉजिटिव का। Now C L positive charge contain होने के बिना पर क्या कहलाएगा, इलेक्ट्रोफाइल कहलाएगा और ये नेगेटिव चार्ज के बिना पर क्या कहलाएगा, न्यूक्लियोफाइल कहलाएगा। इस रिएक्शन में हमें किससे काम है, हमें यहाँ पे इलेक्ट्रोफाइल से काम है। अब दूसरा attack of electrophile. Attack of electrophile में ये होगा कि जो अब हमने यहाँ पे, अ, क्लोरीन के जो बनाया, क्लोरीन के जो इलेक्ट्रोफाइल बनाए ये जाके बेंजीन पर अटैक करेगा। अब बेंजीन पे जो इसने अटैक करना है तो इसके बिना पर यहाँ पर कुछ इस तरतीब में रिएक्शन हमें देखने में मिलता है कि सबसे पहले पहले ही देखें, अ, जब ये जाकर बेंजीन पर अटैक करता है तो इसके बिना पर, अ, ये लेट सपोज यहाँ पर आके लग गया, तो यहाँ पर आने के बिना पर, अ, ये होगा कि इसमें से एक एच ग्रुप बाहर निकलना शुरू हो जाएगा और यहाँ पे प्लस का चार्ज आएगा। देन फर्दर मोर ये आगे शिफ्ट होगा और इसके बिना पर यहाँ पर जो है, अ, ये जो इसको अल्टरनेट फॉर्म में भी लिख सकते हैं कि लेट सपोज यहाँ पे प्लस का चार्ज था तो इट्स मीन दैट यहाँ पर आकर इस तरह से फॉर्मेशन हुई, चार्ज यहाँ पर मौजूद है। प्लस आखिर प्रोडक्ट से क्या बनती है, इसमें आखिर में आपने इस तरह शो करना होता है कि अब बेंजीन पे क्योंकि एक बॉन्ड टूट गया, एक तीन इसमें अल्टरनेट बॉन्ड्स हैं उनमें से एक बॉन्ड टूट गया, यहाँ पे क्योंकि सी एल की एडिशन होने जा रही थी और यहाँ से एक एच को लीव करना था लेकिन स्टिल अभी तक लगा हुआ था, तो यहाँ पे सेंटर पे आके अपने इस तरह प्लस आप शो कर देना है। इसका मतलब क्या होता है, अ, इसका मतलब जो होता है ये आपने बनाया है कार्बोनियम आयन या सिग्मा कॉम्प्लेक्स यहाँ पे ड्रॉ किया है। इसका नाम क्या हो गया, कार्बोनियम आयन और sigma complex. Now इसके बाद यहाँ पर क्या होने जा रहा है कि फॉर्मेशन ऑफ प्रोडक्ट की हेडिंग बनेगी। Third step formation of product. Product की फॉर्मेशन इस तरतीब में होती है कि अब नाउ यहाँ से मौजूद जो सी एल लगाया था हमने, एच इसके साथ क्या होता है बाहर आने वाला है, एच इससे बाहर निकल आता है और सीधा यहाँ पर क्या बन जाता है, क्लोरोबेंजीन की फॉर्मेशन हो जाती है। और लास्ट में फिर क्या होता है कि रिफॉर्म ऑफ कैटलिस्ट होता है। तो रिफॉर्म ऑफ कैटलिस्ट के अंदर ये बात आती है सामने कि रिफॉर्म ऑफ कैटलिस्ट के अंदर के सी एल जो यहाँ पर नेगेटिव का और यहाँ पर भी क्या रिलीज हुआ है, एच ग्रुप रिलीज हुआ है। तो यहाँ पर बेसिकली इस तरह से देखने में आता है कि जो एच यहाँ से रिलीज हुआ है ये जाता है A L C L four के पास, और A L C L four के बाद जाने के बाद सी एल फोर में से क्योंकि एक सी एल एक्स्ट्रा है तो ये सी एल यहाँ से लीव हो जाएगा और ये क्या बन जाएगा, एच सी एल बन जाएगा और साथ में क्या बन जाएगा, ए एल सी एल थ्री बन जाएगा। तो अगेन से यहाँ पे किस चीज़ की फॉर्मेशन नजर आती है हमें, कैटलिस्ट की फॉर्मेशन नजर आ रही होती है। तो इस तरह सबसे पहले पहले हमने कंप्लीट किए इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के अंदर हैलोजिनेशन रिएक्शन को। नेक्स्ट इसके बाद हम करने जा रहे हैं इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन के अंदर सल्फोनेशन के प्रोसेस को। नाउ नेक्स्ट हम यहाँ पर करने जा रहे हैं सल्फोनेशन रिएक्शन को, और सल्फोनेशन रिएक्शन की जनरल इक्वेशन इस तरतीब में आती है सामने कि हमने बेंजीन के साथ S O three sulphate group को ऐड करना होता है। ये बेंजीन है और बेंजीन के साथ अब हम क्या ऐड करने जा रहे हैं, S O three sulphate group को ऐड करेंगे और यहाँ पर जो इसका कैटलिस्ट यहाँ पर बनता है फिर वो होता है एच टू एस ओ फोर। तो इसके प्रेजेंस में यहाँ पर बन जाता है एस ओ थ्री एच लगता है और साथ में कुछ यहाँ पर वाटर का मॉलिक्यूल रिलीज होता है। अब हम इसमें बात करेंगे इसके मैकेनिज्म के ऊपर, मैकेनिज्म ऑफ द रिएक्शन कैसे हुआ। तो मैकेनिज्म के अंदर सबसे पहले हेडिंग स्टूडेंट जानते हैं, इसके अंदर सबसे पहले पहले लिखते हैं फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। तो फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल के अंदर देखा जाए तो इलेक्ट्रोफाइल इसका कैसे बनेगा, क्योंकि एस ओ थ्री के ऊपर चार्ज पॉजिटिव का होना चाहिए। तो एस ओ थ्री प्लस यहाँ पे इसको ऐसे लिखा जा सकता है H, H two S O four था तो उसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ एच H O S O three, और इसके नतीजे में क्या होगा, इसके नतीजे में ये होगा कि यहाँ पर मौजूद एच इसके पास चला जाएगा, ये हो जाएगा एच एस ओ थ्री, और साथ में मौजूद इसमें क्या बन जाएगा, अ, साथ में इसके साथ बन जाएगा H S O three, H S O three, और साथ में यहाँ पर क्या बन जाएगा, नेगेटिव का चार्ज आ जाएगा। नेक्स्ट इसके बाद यहाँ पे क्योंकि नेगेटिव का चार्ज आ गया और इसमें चार्ज कौन सा आ गया, पॉजिटिव का चार्ज आ गया, तो ये क्या कहलाएगा, अ, ये कहलाएगा इलेक्ट्रोफाइल, और साथ में मौजूद ये क्या कहलाएगा इसका न्यूक्लियोफाइल कहला रहा होगा। हमें काम किससे होता है, हमें काम इलेक्ट्रोफाइल से होता है। तो नेक्स्ट स्टेप हम करने क्या जाएंगे, अ, हम यहाँ पे करवाएंगे, अ, product formation, but, uh, attack of electrophile. Attack of electrophile के अंदर क्या होगा कि सबसे पहले अब जो यहाँ पे एस ओ थ्री एच बना है, ये जो पॉजिटिव चार्ज कंटेनिंग है एच एस ओ थ्री, तो ये जाकर पहले बेंजीन के साथ ऐड होना चाहेगा। तो बेंजीन के साथ जब ऐड होना चाहेगा तो उसके नतीजे में ये देखने में आएगा अगेन सेम कि H S O three lighted benzene पे लग गया आके, ठीक है, यहाँ पे एच एस ओ थ्री लगा, अल्टरनेट इसमें बॉन्ड दो शो करेंगे क्योंकि यहाँ से बॉन्ड टूट चुका है, प्लस का साइन आएगा, और ये फिर क्या शो करेगा, बॉन्ड के शिफ्टिंग के फेनोमेना को, नौ बॉन्ड यहाँ पर आ जाएगा और ये इसकी जगह चेंज हो जाएगी और ये बन जाएगा एच एस ओ थ्री। और देन फाइनली यहाँ पे जो हमें स्टेट देखने मिलती है वो इस तरह से इस पर कार्बोकैटायंस बनते हैं, ये सिग्मा कॉम्प्लेक्स की फॉर्मेशन हो रही होती है। तो ये क्या कहलाते हैं, सिग्मा कॉम्प्लेक्स। नाउ यहाँ पर अब क्या होगा, प्रोडक्ट की formation, step number three, product formation. Product formation के अंदर क्या होता है कि अब यहाँ पर मौजूद प्रोडक्ट फॉर्मेशन कुछ इस सेंस में होती है कि यहाँ पर देखें ये जो बेंजीन के साथ लगा था एच एस ओ थ्री और इनके साथ जो एच यहाँ से रिमूव होने वाला था, अब ये एच एस ओ थ्री यहाँ से क्या होगा, रिमूव हो जाएगा और यहाँ पे क्या लग जाएगा, एस ओ थ्री एच लगा रहेगा और सिंपल यहाँ से क्या हो जाएगा, एक एच बाहर आ जाएगा। देन सबसे आखिर जो रिएक्शन बनता है हमारा, अ, थर्ड, अ, फोर्थ बिल्कुल, वो होता है reform of catalyst. Reform of catalyst के अंदर बात ये आती है सामने कि अब जो एच वहाँ से रिलीज हुआ है एच प्लस, ये जाएगा S O H S O three minus के पास, H S O three minus का, और ये मिलकर क्या बना लेंगे H two S O four again से।
तो इस तरह से यहाँ पर हमने क्या कंप्लीट कर लिया, यहाँ पे हमने सल्फोनेशन कंप्लीट किया है। नेक्स्ट हम यहाँ पे नाइट्रेशन देखने जा रहे हैं। नाउ हम यहाँ पर देखने जा रहे हैं नाइट्रेशन के हवाले से। नाइट्रेशन किस तरह से होती है, इसके सबसे पहले हम जनरल मैकेनिज्म के ऊपर काम करेंगे। तो जनरल मैकेनिज्म के अंदर देखने में आता है कि सबसे पहले पहले हमने करना क्या होता है, हमें, अ, नाइट्रेट ग्रुप को इसमें ऐड करना होता है ना, एच एन ओ थ्री में एन ओ टू को ऐड करना होता है। तो सिंपल हम इसमें नाइट्रिक एसिड का बेंजीन के साथ रिएक्शन करवाते हैं। तो ये हमारे सामने मौजूद है बेंजीन, और बेंजीन के साथ हम रिएक्शन करवा देते हैं H N O three nitric acid का। और इन द प्रेजेंस ऑफ हम यहाँ पर क्या इस्तेमाल करते हैं, अ, in the presence of H N O three catalyst यहाँ पे लेते हैं एच टू एस ओ फोर का, और इसके नतीजे में यहाँ पर क्या बन जाता है, यहाँ पे एन ओ टू ग्रुप लगता है और साथ में कुछ वाटर के मॉलिक्यूल रिलीज हो रहे होते हैं। अगर हम यहाँ पे बात करते हैं मैकेनिज्म ऑफ द रिएक्शन की, तो मैकेनिज्म के अंदर सबसे पहले पहले क्या आता है, अ, forming of electrophile, step number 1 है फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। इलेक्ट्रोफाइल कैसे बनेगा कि सबसे पहले पहले एच एन ओ थ्री है तो उसको मैं ऐसे लिख सकता हूँ O H N O two plus H two S O four को इस तरह लिख सकता हूँ मैं H S O three O H. इसके नतीजे में क्या होगा, यहाँ पर ओ एच के साथ ये एच कंबाइंड होकर बना लेगा वाटर का मॉलिक्यूल। ये एन ओ टू यहाँ पे जो अलग हो रहा है इस पर चार्ज आ जाएगा प्लस का, और यहाँ पे एस ओ थ्री एच के ऊपर एस ओ थ्री ओ एच जिसके ऊपर चार्ज क्या आएगा, नेगेटिव का चार्ज आ जाएगा। अब सेकंड नंबर पर जो है हम यहाँ पे क्या करवाते हैं attack of electrophile. Attack of electrophile के अंदर क्या होता है, <clears throat> अब जो हमने यहाँ पे एन ओ टू का इलेक्ट्रोफाइल बनाया है ये बेंजीन बना के अटैक करेगा। ये बेंजीन के रिंग हम फॉर्म करते हैं और साथ में एन ओ टू आकर अब इस पर क्या करने लगा है, अटैक करने लगा है। तो इसके नतीजे में जो रिएक्शन देखने में आता है वो किस तरह से होता है कि यहाँ पर मौजूद आ, सबसे पहले हम इस तरह शो करेंगे कि बेंजीन जो है इस पर H बाहर निकलना चाहेगा। अब इस पर एन ओ टू आकर लगा, क्योंकि जब बॉन्ड फॉर्म करना होता है तो एक, अ, जब एक नया बॉन्ड बनने लगता है तो उसमें से एक बॉन्ड टूटेगा। अब जाहिर सी बात में ट्रिपल बॉन्ड लगे थे तो इसमें से एक डबल बॉन्ड टूटेगा। डबल बॉन्ड टूटने के बिना पर यहाँ पर, अ, H को बाहर निकलना चाहिए था, अभी लेकिन स्टिल H मौजूद है तो इस पर चार्ज क्या जाता है, पॉजिटिव कहा जाता है। लेटर ऑन यहाँ पर क्या होता है कि अब जो है क्योंकि इसमें बेंजीन में रेजोनेंस पाई जाती है तो दैट्स वाई यहाँ पे इसका बॉन्ड शिफ्ट होता है, अपनी पोजीशन चेंज करता है। तो इस तरह से यहाँ पर डबल बॉन्ड भी अपनी पोजीशन जो प्लस साइन है अपनी पोजीशन क्या कर लेता है, चेंज कर लेता है। इसकी बिना पर फाइनली जो हमारे पास जो, अ, रिप्रेजेंटेशन मिलती है, अ, सिग्मा कॉम्प्लेक्स की, कुछ इस तरतीब में मिलती है। यहाँ पर हमने एस ओ थ्री, यहाँ पर हमने, अ, ऐड करना होता है एन ओ टू को, और साथ में स्टिल एच मौजूद है। तो हमने इसका नाम क्या सीखा था, इसका नाम क्या होता है, सिग्मा कॉम्प्लेक्स। नाउ अब ये हो गया फर्स्ट सेकंड स्टेप हो गया। थर्ड स्टेप की तरफ जब आएंगे तो थर्ड स्टेप होता है, अ, formation of product. Formation of product. तो प्रोडक्ट की फॉर्मेशन के अंदर देखें क्या होता है कि प्रोडक्ट की फॉर्मेशन के अंदर अब जो हमारे पास यहाँ से एच रिलीज होने लगे, अभी तक प्रोडक्ट की फॉर्मेशन ही intermediate कंपाउंड बने। तो इसके अंदर देखें तो ऐसे देखने में आता है कि यहाँ पर स्टिल डबल बॉन्ड है, प्लस का साइन लगा है, और इसमें क्या मौजूद है, एस ओ थ्री, एस ओ थ्री नहीं होगा, एन ओ टू होगा, एन ओ टू और यहाँ से एच, तो यहाँ से एच आयन बाहर रिलीज होगी और साथ में क्या बना लेंगे, ये बनाएंगे एन ओ टू और इसमें क्या आ जाएगा, बेंजीन की रिंग आ जाएगी। देन फर्दर मोर इसका लास्ट जो स्टेप है रिफॉर्म ऑफ कैटलिस्ट वाला, फोर्थ स्टेप कौन सा है, reform of catalyst. Reform of catalyst के अंदर देखने में आता है कि <clears throat> अब जो एच आयन यहाँ से रिलीज हुआ है, H plus, H, H plus जाएगा कहाँ पर, ये जाएगा एच, अ, यहाँ पर एच, अ, माइनस एस ओ फोर के पास, और ये क्या बना लेगा, एच टू एस ओ फोर। तो हमने कैटलिस्ट यहाँ पे क्या इस्तेमाल किया था, H two S O four, again यहाँ पे क्या हो गया, एच टू एस ओ फोर की फॉर्मेशन हो गई। तो इस तरह से हमने यहाँ पे तीसरा मैकेनिज्म नाइट्रेशन को परफॉर्म कर लिया। अब नेक्स्ट हम यहाँ पे देखते हैं अल्काइलेशन के हवाले से। नाउ हम यहाँ पे स्टार्ट करने जा रहे हैं फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन को। इसकी जनरल इक्वेशन ये बताती है कि जब हम बेंजीन के साथ, बेंजीन के साथ हम इस ऐड किससे करते हैं, C H three, C H, C H three C L को। इसका नाम क्या होता है, इसका नाम होता है आइसोप्रोपाइल क्लोराइड।
आइसोप्रोपाइल क्लोराइड होता है, या फिर इसका नाम होता है, अ, नंबर वन, अ, टू, तो वन क्लोरो इसको अब सिंपल, अ, क्लोरोप्रोपेन भी कह सकते हैं, आइसोप्रोपाइल क्लोराइड भी कहा जाता होता है। तो इसके नतीजे में होता ये है कि यहाँ पर मौजूद जो इसका अल्काइल का ग्रुप है, अल्काइल का ग्रुप, alkyl halide का पूरा अल्काइल का ग्रुप आकर बेंजीन पर लग जाता है। ये आके इस तरह से लगेगा कि ये हो जाएंगे C H, C H three, C H three, और साथ में एच यहाँ सी एल निकल गया और यहाँ से एक एच निकलता है, तो ये बना लेते हैं आपस में मिलकर एच सी एल। तो हम यहाँ पर अब मैकेनिज्म के ऊपर काम करेंगे, इसका मैकेनिज्म किस तरह से रिएक्शन परफॉर्म हुआ। तो मैकेनिज्म के ऊपर जो पहली बात हम यहाँ देखते हैं वो सबसे पहले पहले रिएक्शन टू द फोर्थ है formation of electrophile. Formation of electrophile में क्या होता है भाई, तो इसमें सबसे पहले देखा जाए तो अल्काइलेशन करवा रहे हैं तो कैटलिस्ट, इसमें जो इलेक्ट्रोफाइल है फॉर्मेशन कैसे होती है, तो इसमें सबसे पहले पहले जो कैटलिस्ट का इस्तेमाल आता है वो A L C L three का होता है, जो यहाँ पे मेंशन नहीं किया मैंने। C H three C H C H C L plus A L C L three, ये सी एल इस एल सी एल थ्री के साथ कंबाइंड होकर A L C L four minus का बनाएगा और वहाँ पे बैक पे क्या बन जाएगा, वो बन जाएगा C H C H three C H three और साथ में यहाँ पे प्लस का साइन आ जाएगा। तो अब इसमें देखा जाए तो ये वाला पार्ट क्या हो गया इसके अंदर, ये हो गया इसके अंदर न्यूक्लियोफाइल वाला पार्ट और इसके अंदर ये वाला पार्ट कौन सा हो गया, इलेक्ट्रोफाइल वाला पार्ट हो गया। तो ये फर्स्ट स्टेप हो गया। सेकंड स्टेप के अंदर जब हम जाते हैं तो यहाँ पे क्या होता है, फॉर्मेशन ऑफ, बल्कि अटैक ऑफ क्या होता है, तो नेक्स्ट स्टेप के अंदर क्या होता है यहाँ पर अटैक ऑफ इलेक्ट्रोफाइल। तो इलेक्ट्रोफाइल अटैक किस तरह से करते हैं यहाँ पर देखते हैं। तो अब इलेक्ट्रोफाइल हमारे पास कौन सा ये वाला पार्ट पर इलेक्ट्रोफाइल है, तो हम सबसे पहले यहाँ पे क्या ड्रॉ करेंगे, बेंजीन को। तो बेंजीन के बाद यहाँ पर आकर ये C H, C H three, C H three आके लगता है। तो इसके नतीजे में यहाँ पर क्या होता है, ये इस तरह से होता है कि सबसे पहले पहले बेंजीन जो है यहाँ पे डबल बॉन्ड इसका ख़त्म होता है एक, और यहाँ पे आकर C H, C H three और सी एच थ्री आके लगना चाहते हैं और यहाँ से एक एच का ग्रुप बाहर निकलना चाहता है। नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, सेम एज इट इज़ यहाँ पर लिखा जाता है, जस्ट ओनली फ़र्क कहाँ पर आता है बॉन्ड की शिफ्टिंग का। नौ बॉन्ड अपनी पोजीशन चेंज करते हैं और यहाँ पर क्या होता है, आ, ये हो जाता है C H, C H three और सी एच थ्री। और देन अगेन इसके बाद यहाँ पे लास्ट रिएक्शन में क्या होता है कि इस तरह से अब फॉर्मेशन ऑफ यहाँ पे कार्बोकैटायन टेक प्लेस करता है और ये हो जाता है C H, C H three two, ठीक है, एच अभी स्टिल इसके साथ मौजूद है। अब नेक्स्ट स्टेप में क्या होता है, यहाँ पे थर्ड वाले पार्ट के अंदर ये होता है प्रोडक्ट फॉर्मेशन। प्रोडक्ट फॉर्मेशन के अंदर ये होता है कि अब देखें प्रोडक्ट की फॉर्मेशन कैसे होती है कि हमारे सामने, अ, अब ये जो मौजूद है पार्ट बेंजीन का intermediate जो कंपोनेंट हमारे साथ लगा है, इसमें एच बाहर लीव होने जा रहा है, इसमें सी एच का ग्रुप अपने साथ मौजूद दो सी एच थ्री को ऐड करने जा रहा है। तो अब इसके नतीजे में देखें होने ही लगे कि बेंजीन के साथ ये एडजस्ट हो जाते हैं, ये हो गया C H C H three, ये हो गया सी एच थ्री, और साथ में क्या बन जाता है इसके, आ, ये एच इसके साथ क्या होता है बाहर आ जाता है, एच पे चार्ज कौन सा होता है, प्लस का चार्ज होता है। देन फर्दर मोर इसमें लास्ट स्टेप जो होता है वो होता है फॉर्मेशन ऑफ, आ, यहाँ पर होता है रिफॉर्म ऑफ कैटलिस्ट। तो रिफॉर्म ऑफ कैटलिस्ट के अंदर देखा जाए तो यहाँ पर जो, अ, रिएक्शंस होते हैं किस तरीके से होता है रिफॉर्म ऑफ कैटलिस्ट के अंदर कि H प्लस जो यहाँ से रिलीज़ हुआ ये जाकर A L C L four के साथ मिलता है और यहाँ से एक सी एल निकलता है, यहाँ से एक एच निकलता है, ये बन जाते हैं एच सी एल और साथ में क्या बन जाते हैं इनके A L C L three again बन जाता है। तो ये हमारे पास जो रिएक्शन मौजूद था ये था पूरा ओवरऑल फ्रीडल क्राफ्ट अल्काइलेशन। अब नाउ हम देख रहे हैं फ्रीडल क्राफ्ट असाइलेशन के हवाले से। नाउ अब हमारे पास यहाँ पर जनरल मैकेनिज्म में देखें अल्काइलेशन असाइलेशन में होता है क्या है। अ, सबसे पहले हम यहाँ पर बेंजीन लेते हैं और बेंजीन के साथ शामिल करवा देते हैं, अ, C H three C double bond O C L को in the presence of catalyst A L C L three के। तो यहाँ पर होता ये है कि दरअसल <clears throat> अ, ये जो पार्ट है इसके साथ ये, ये है क्या जो हमने साथ में लगाया है, इसका नाम होता है असाइल हैलाइड। असाइल हैलाइड मौजूद है। <clears throat> तो ये साथ में जब रिएक्शन करेंगे तो ये आकर लग जाएगा इस तरह से, यहाँ पर C H three C O part यहाँ पर लग जाएगा और यहाँ से रिलीज़ क्या हो जाएगा, एच सी एल यहाँ से रिलीज़ हो जाएगा। अब हम यहाँ पे बात कर लेते हैं इसके मैकेनिज्म के ऊपर, इसका मैकेनिज्म कैसे होता है। तो मैकेनिज्म के अंदर देखा जाए तो सबसे पहले पहले अगेन इसमें क्या होगा, formation of electrophile. Formation of electrophile है। तो फॉर्मेशन ऑफ इलेक्ट्रोफाइल के अंदर बेटा इस तरह से होता है कि हमने सबसे पहले इसको उठाकर ए एल सी एल थ्री के साथ कंबाइन करना है। तो कम्बिनेशन के नतीजे में ये बन जाएगा C H three C double bond O C L है और साथ में क्या इसके A L C L three है। तो वी नोट डेट के सी एल के साथ सी एल जब कंबाइंड होता है तो बन जाता है A L C L four minus का और साथ में प्लस का यहाँ पे क्या बन जाता है सी एच थ्री सी ओ और उस पर चार्ज प्लस का आ जाता है। <clears throat> प्लस साइन, अ, प्लस और माइनस साइन को देखते हैं हम कह सकते हैं कि ये हमारे पास बना हुआ है न्यूक्लियोफाइल और ये हमारे सामने क्या बना हुआ है इलेक्ट्रोफाइल। और हमें नीड किसकी होती है, इलेक्ट्रोफाइल की नीड होती है। सेकंड स्टेप के अंदर देखा जाए तो सेकंड स्टेप में होता है कि यहाँ पर अटैक ऑफ इलेक्ट्रोफाइल देखा जाता है।
इलेक्ट्रोफाइल के अटैक के नतीजे में यहाँ पर जो इलेक्ट्रोफाइल बना है हमारे पास, ये बेंजीन ड्रॉ करेंगे सबसे पहले, और बेंजीन के साथ हम शामिल करवा देंगे C H three C double bond O को। इसके नतीजे में क्या होगा, यहाँ पर मौजूद ये बेंजीन के साथ मौजूद इसका अब जो एक ट्रिपल बॉन्ड था, दो बॉन्ड टूट, एक बॉन्ड टूट जाएगा यहाँ पे, यहाँ से आकर लगेगा सी एच थ्री सी ओ और यहाँ पर आकर इसका एच रिमूव होना चाहिए, प्लस साइन यहाँ पर आ जाएगा। और अगेन इसका रिएक्शन आगे जब प्रोसीड करेगा तो इसमें से आपको रेजोनेंस स्ट्रक्चर शो करना है कि बेंजीन जो है अपने रिंग को चेंज करेगा, रिंग चेंज होने के बाद चार्ज भी शिफ्ट होगा, यहाँ पर सी एच थ्री सी ओ और साथ में एच यहाँ से रिलीज होना शुरू करेंगे। फाइनली यहाँ पर जो है आकर हमारे सामने इस तरह से अल्टरनेट हमें बॉन्ड्स मिलते हैं, दो अल्टरनेट यहाँ पे हमें क्या मिलते हैं, बॉन्ड मिलते हैं, टू अल्टरनेट बॉन्ड मिलते हैं जिसके साथ C H three C O लगा होगा और साथ में एच मौजूद होगा। यहाँ पे दो अल्टर, यहाँ पर अब जो नेक्स्ट स्टेप हम देखने जा रहे हैं, इस नेक्स्ट स्टेप के अंदर ये होगा कि अब जो बेंजीन है इस पे आकर इस तरह से अब कार्बोकैटायंस की फॉर्मेशन होगी, C H three C O mention किया जाएगा, एच को यहाँ से निकाला जाएगा होगा, ये क्या बन जाता है, कार्बोकैटायन बन जाता है। अब कार्बोकैटायन के नतीजे में यहाँ पर अब हम क्या शो करेंगे, नेक्स्ट प्रोडक्ट की फॉर्मेशन को। थर्ड स्टेप हमारा कौन सा है, प्रोडक्ट फॉर्मेशन। प्रोडक्ट फॉर्मेशन के अंदर देखा जाए तो सबसे पहले क्या होता है कि अब यहाँ पर मौजूद जो ये वाला हिस्सा था तो इसमें क्योंकि डबल बॉन्ड अल्टरनेट लगे हैं, यहाँ से C H three C O add होना चाहता है, एच यहाँ से बाहर रिलीज़ होना चाह रहा है, तो सबसे पहले पहले एच यहाँ से बाहर आ जाएगा और इसके साथ क्या लग जाएगा, बेंजीन जो है अब नौ इसके साथ जो ग्रुप लगा हुआ है वो इस तरतीब में लगेगा कि यहाँ पर कार्बन के साथ डबल बॉन्ड ओ और यहाँ से सी एच थ्री को शो कर रहे होंगे। नेक्स्ट हमारे पास जो मौजूद है इसमें लास्ट स्टेप इसका होता है, इसमें होता है reform of, reform of product होती है, रिफॉर्म ऑफ कैटलिस्ट है। तो रिफॉर्म ऑफ कैटलिस्ट किस तरह से होता है, रिफॉर्म ऑफ कैटलिस्ट में देखा जाए तो यहाँ पर अब क्या होगा, एच एन क्योंकि यहाँ से रिलीज हुए एच और प्लस यहाँ पे क्योंकि जब हम, अ, फॉर्मेशन कर रहे थे इलेक्ट्रोफाइल की तो यहाँ से A L C L four अलग हो रहा था, तो यहाँ पे क्या बन जाता है एच प्लस और यहाँ पे A L C L four minus का, तो कंबाइंड में क्या बना लेते हैं A L C L three regain बन जाता है और यहाँ पे एच सी एल रिलीज हो जाता है। इस तरह से हमने यहाँ पर आगे कंप्लीट क्या कर लिया है अपने अल-, अ, जो इलेक्ट्रोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन बेंजीन के थे तमाम पॉसिबल फाइव, उसको मैंने तमाम को डिस्क्रिप्टिव वे में एक एक करके बताया। होपफुली आपको तमाम बातें समझ में आ रही होंगी। नाउ इस चैप्टर के इंपॉर्टेंट और लास्ट टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं जिसका नाम है ओरिएंटेशन। ओरिएंटेशन के अंदर कहा जाएगा द सब्सटीट्यूएंट मोनो ड्राई और मोनो डाई और more substitution on benzene according to specific rule and regulation are known as orientation. Like this सबसे पहले, uh, तो मैं आपको कुछ एग्जांपल से बात समझाना चाहूँगा कि ये एक मैं बेंजीन ड्रॉ कर रहा हूँ और अभी इस बेंजीन पर, uh, कुछ भी ग्रुप, uh, नहीं लगा हुआ, तो ये नॉन सब्सटीट्यूटेड बेंजीन है और इस बेंजीन के सिक्स पोजीशन वैकेंट है। अब इस पोजीशन के पोजीशन नंबर वन, टू, थ्री, फोर, फाइव एंड सिक्स, सारे के सारे पोजीशंस क्या इसके अंदर वैकेंट्स हैं। और देन फर्दर मोर अगर हम इसमें किसी एक ग्रुप को लगा लेते हैं, लाइक वन, यहाँ पर मैं एक बेंजीन ड्रॉ करता हूँ जिस पर हमने यहाँ पर एक नया ग्रुप लगा दीजिए और इस नए ग्रुप के बिना पर अब पोजीशन नंबर वन इसकी ऑक्यूपाइड हो गई है, पोजीशन टू, पोजीशन थ्री, फोर, फाइव एंड सिक्स। अब ये जो बेंजीन है इस बेंजीन को क्या कहा जाएगा, इस बेंजीन को क्या जाएगा मोनो सब्सटीट्यूटेड बेंजीन कहा जाएगा। इसको हम मोनो सब्सटीट्यूटेड बेंजीन के नाम से जानेंगे। अब मोनो सब्सटीट्यूटेड बेंजीन है। अब देखिए मोनो सब्सटीट्यूटेड बेंजीन के अंदर जो यहाँ पे चीज़ें हाईलाइट करने वाली हैं आपकी बुक से, इसमें क्या कहा जा रहा है कि अब पोजीशन ऑफ बेंजीन है, देखिए इसमें जी एक डायरेक्टर ग्रुप आके लग चुका है। अब इसमें जो पोजीशन वैकेंट्स कौन सी हैं, इसमें पोजीशन जो हमारे सामने वैकेंट्स बनती हैं वो इस सेंस में टू और सिक्स वैकेंट है और थ्री एंड फाइव वैकेंट है, वन एंड फोर होते हैं, यहाँ पर वन एंड फोर है, बट यहाँ पे स्टिल कौन सी सिर्फ फ्री है, फोर पोजीशन फ्री है। तो टू एंड सिक्स पोजीशन को हम कहते हैं ऑर्थो पोजीशन, फोर को कहते हैं पैरा पोजीशन और थ्री फाइव कहते हैं मेटा पोजीशन। अब इन्हीं पोजीशन के बिहाफ पर जब कोई नया डायरेक्टर इस पर लगता है, डायरेक्टर क्या होता है, जो इसमें पहले पहले ग्रुप आकर लग गया, जो मोनो सब्सटीट्यूटेड बेंजीन का जो एक इसमें ग्रुप आकर लगता है वो क्या इसका डायरेक्टर कहला रहा होता है। अब डायरेक्टर जो यहाँ पर आकर प्लेस हुआ है इसके अकॉर्डिंगली अब जो भी एक नया ग्रुप आकर लगेगा इसके अकॉर्डिंगली लगेगा, वो ऑर्थो डायरेक्टर है, पैरा डायरेक्टर है या फिर मेटा डायरेक्टर है, वो आने वालों को अपनी स्पेसिफिक पोजीशन पर भेज रहा होगा। लाइक दिस यहाँ पर मौजूद हमारे सामने है एक्टिवेटिंग एंड डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है। एक्टिवेटिंग एंड डीएक्टिवेटिंग ग्रुप क्या होता है? अब सब्सटीट्यूएंट ग्रुप जो होते हैं उसको क्लासीफाई करते हैं हम दो मेन कैटेगरी में on the influence of their reactivity. अब इसका फायदा क्या होता है कि जो ग्रुप इसमें आकर लग रहे होते हैं तो वो इसमें आकर लगने की बिना पर रिएक्टिविटी पर क्या इंपैक्ट लाते हैं। पहले हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं ortho para and meta director के हवाले से। ऑर्थो पैरा मेटा डायरेक्टर क्या होते हैं? जो सब्सटीट्यूएंट जी लगे आकर आ, ये डायरेक्ट आने वाले सेकंड सब्सटीट्यूएंट को स्पेसिफिक पोजीशंस पर भेज रहा होता है, लाइक दिस ऑर्थो पर, पैरा पर या मेटा पर। ऑर्थो पैरा सेम होते हैं, मेटा अलग इसके अंदर काउंट किया जा रहा होता है। अब यहाँ पर देखे जाए तो अब हमारे पास कुछ ग्रुप जो होते हैं यहाँ पर एग्जांपल्स में ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग और एक्टिवेटिंग ग्रुप कहलाता है, ऑर्थो पैरा डीएक्टिवेटिंग ग्रुप कहलाता है, मेटा डायरेक्टिंग, एक्टिवेटिंग और डीएक्टिवेटिंग ग्रुप कहला रहा होता है। अब एग्जाम्पल में हमारे पास जो चीज़ें मेंशन है, सबसे पहले हम यहाँ पे देखेंगे ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप के हवाले से। इसमें देखें क्या लिखा है, ortho para directing activating group. इसमें क्या है, फॉलोइंग ग्रुप हमारे पास अल्काइल है, एन एच टू है, N R two, N H C O three, amine, alkyl amine, amide वगैरह, ये सारे के सारे अल्काइल है, ऑर्थो पैरा डायरेक्टिंग ग्रुप है। मीन्स दैट ये अगर अल्काइल लग जाए, अगर मैं यहाँ पे अल्काइल आके लगाता हूँ लाइक दिस, टॉलिन के एग्जाम्पल ले लेते हैं, तो अब टॉलिन के ऊपर आकर क्या लगा भाई, C H three. C H three का मतलब क्या होता है, इसमें डायरेक्टर कौन सा लग गया, अल्काइल का डायरेक्टर लग गया अल्काइल का, तो मतलब ये कौन सा डायरेक्टर, ऑर्थो पैरा डायरेक्टर हो गया। और कैसा ग्रुप है, एक्टिवेटिंग ग्रुप है। Ortho para directing and deactivating group के अंदर तमाम के तमाम जो हेलोजीन्स होते हैं, ये हेलोजेंस ऑर्थो पैरा डायरेक्टर तो है बट डीएक्टिवेटिंग ग्रुप है, ये रिएक्टिविटी ऑफ बेंजीन को स्लो करवा रहे होते हैं। देन हमारे पास आते हैं meta director and activating deactivating group. तो हमारे पास मेटा डायरेक्टर के अंदर जो कैटेगरीज मौजूद है, नाइट्रो है, सल्फोनिक एसिड है और तमाम कार्बोनिल कंपाउंड, कार्बोक्सिलिक एसिड या फिर एस्टर या अल्डिहाइड या फिर इसमें आ, जो केटोन्स हैं, तमाम के तमाम क्या होते हैं इसमें एक्टिवेटिंग ग्रुप के तौर पर पाए जा रहे थे। एक हमारे सामने बुक के एग्जांपल मौजूद है कि किस तरह से हम इसको समझ सकते हैं कि लाइक दिस यहाँ पर टॉलिन है ना, तो टॉलिन के साथ अब मुझे ऐड करवाना है, यहाँ पे देखें टॉलिन है तो टॉलिन की हमने केएमएनओ4 से ऑक्सीडेशन करवा दी, इसमें ऑक्सीजन को ऐड करवा दिया। ऑक्सीजन के एडिशन के बिना पर ही क्या बन गया, बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट हो गया। फर्दर मोर इसकी नाइट्रिक एसिड से हमने रिएक्शन करवा दिया। तो अब देखें ये टॉलिन से क्या आपने पहले बनाया, कार्बोक्सिलिक एसिड। अब कार्बोक्सिलिक एसिड कौन से ग्रुप का डायरेक्टर है, मेटा डायरेक्टर का है। अब मेटा डायरेक्टर, अब इसमें हमें एन ओ टू को ऐड करना था। अब देखिए मेटा डायरेक्टर पोजीशन क्या होती है, मेटा की होती है थ्री फाइव। अब मैं नाइट्रो ग्रुप को ऐड करना चाहूँगा तो ये कहाँ पर भेजेगा इसको, थ्री पर या तो फाइव पर। प्रेफरेंस पहले क्या बनती है, थ्री की बनती है, तो पहले कहाँ पर भेजा जाएगा इसको, थ्री पर भेजा जाएगा। तो यहाँ पे कहा गया थ्री पर आ गया, क्या बन गया, मेटा नाइट्रो बेंजोइक एसिड बन गया। अब दूसरे कहा जा रहा है if you wish to make ortho और पैरा नाइट्रो बेंजोइक एसिड, अभी यहाँ पे बना है मेटा नाइट्रो बेंजोइक एसिड। अब मैं चाहता हूँ नहीं ऑर्थो पैरा मुझे चाहिए, तो कैसे बनाया जाए। तो यहाँ पर सबसे पहले मेरे पास जो रिएक्शंस मौजूद हैं, मैं सबसे पहले क्या करूँगा, टॉलिन लूँगा। अब टॉलिन में डायरेक्ट नाइट्रेशन करवा दूंगा। टॉलिन पर डायरेक्ट नाइट्रेशन की वजह क्या होती है, टॉलिन कौन सा है, alkyl, alkyl ortho para director है, और मुझे क्या चाहिए था यहाँ पर, ऑर्थो पैरा नाइट्रोबेंजोइक एसिड चाहिए। तो मीन्स दैट मैं यहाँ पर टॉलिन की पहले नाइट्रेशन करवा दूंगा, नाइट्रेशन के बाद मैं क्या करवाऊंगा, इसमें ऑक्सीडेशन करवाऊंगा। फर्दर मोर वो क्या हो जाएगा, टॉलिन से बेंजोइक एसिड में कन्वर्ट हो जाएगा। तो ये आपके इंपॉर्टेंट इसके अंदर सवालात थे जिस चैप्टर के, इसको हमने अच्छे से कवर किया। होपफुली आपको तमाम चीज़ें समझ में आई होंगी और इसको आपने अच्छे से प्रैक्टिस करना है। ये आपके बुक के क्वेश्चंस हैं और इसको आपने समझने के बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट काम अपने दोस्तों से भी क्या करना है, शेयर करना है। Thank you.